Good morning guys, very good morning to all of you. कैसे हो आप सब? फटाफट बता दीजिए क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं। हम अपने दो पार्ट के SYLLABUS यानी पेपर वन और पेपर टू का SYLLABUS डिटेल में समझ चुके हैं। याद रखिएगा ये आपकी ना सफलता की कुंजी है। चले आईएएस बनने और SYLLABUS पता नहीं है, तो हम डिटेल से SYLLABUS डिस्कस कर रहे हैं ताकि आपको कोई भी डाउट ना रहे किसी भी प्रकार का, है ना। तो आज इसी क्रम में हम तीसरे जो थर्ड पेपर है हमारा उसके SYLLABUS को डिटेल से डिस्कस करेंगे, एक एक पॉइंट को डिटेल से डिस्कस करेंगे, किसका कितना ज्यादा रेशियो होता है, मतलब मार्क्स किस पोर्शन से कितने ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसको भी डिस्कस करेंगे। और साथ ही में हम बेसिकली स्ट्रेटेजी भी डिस्कस कर लेंगे साथ साथ में कि भाई इस टॉपिक के लिए हम क्या पढ़ें। कई बार डाउट होता है ना, तो साथ में ही मैं आप लोगों को वो भी क्लियर कर दूंगी। मुझे एक मिनट का समय दे दीजिए और ये बताइए आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं? आंचल, तेजवीर, वैभव, तंजीम, नितिन, अनुष्का, राजवीर, पूजा, ठीक है, very good morning to all of you. मेरे हिसाब से सब कुछ क्लियर होगा इसलिए आप कुछ बता नहीं रहे हैं। याद रखिएगा अभी जो है StudyIQ की ऐप पे होली का जो है डिस्काउंट आप लोगों को बड़े स्तर पे मिल रहा है। यदि आपको एडमिशन लेना है तो 8 मार्च से पहले ले लीजिए, क्योंकि यदि आप 8 मार्च से पहले एडमिशन ले लेते हैं, 8 मार्च तक बेसिकली एडमिशन ले लेते हैं एलडी लाइव कोड के साथ, तो आपको जो ये पूरा का पूरा एडमिशन है ये कितने रुपए में मिल जाएगा? जैसे 18,999 में मिलता था, लेकिन यदि आप बैच टू शुरू हो रहा है 11 मार्च से, जिसकी क्लासेस 11 मार्च शाम 6 बजे से शुरू हो जाएंगी, जिसमें आप लोग पॉलिटी से शुरू करेंगे और पॉलिटी आप लोगों को इस बैच में मैं पढ़ाने वाली हूँ, यानी मैं दिख रही हूँ आपको, यहाँ पे भी दिख रही हूँ, है ना। तो मैं आप लोगों को पॉलिटी से बेसिकली शुरू हो रहा है और मैं पॉलिटी पढ़ा रही हूँ। 11 मार्च से ये बैच है शाम 6 बजे से। यदि आप इस बैच को, इस बैच से जुड़ना चाहते हो तो StudyIQ की ऐप या StudyIQ की वेबसाइट पे जाके सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, एडमिशन ले सकते हो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दिया होगा, वहां से भी आप एडमिशन ले सकते हो। याद रखिएगा एडमिशन लेने से पहले कोड यूज करना है L D L I V E यानी एल डी लाइव। इस कोड के साथ आपको 8 मार्च तक ये बैच मात्र सत्रह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाएगा, ठीक है। होली सेल है, ध्यान रखिएगा। आठ मार्च तक ही ये प्राइस अवेलेबल है, उसके बाद ये बढ़ जाएगा, ठीक है। तो स्वस्थ रहिए और यदि जुड़ना है इस बैच से तो फटाफट जुड़िए। पीडीएफ के लिए आपको कहाँ जाना है, इस क्लास का पीडीएफ और हर क्लास का पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल Lalita Dahiya academy पे। इस टेलीग्राम चैनल पे ही सारे पीडीएफ मिलेंगे। जितने दो पिछले SYLLABUS की क्लासेस हुई हैं उन SYLLABUS के पीडीएफ मैं अपलोड कर चुकी हूँ, देख लेना, ठीक है। इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे भी मुझे फॉलो कर सकते हो। बात कर लेते हैं दोस्तों थर्ड पेपर की। थर्ड पेपर में बेसिकली क्या क्या है, हम इसको ध्यान से पढ़ेंगे। अब आप लोगों नहीं, आज आईआर नहीं चलेगा, आज SYLLABUS डिस्कस करेंगे हम, अच्छे से SYLLABUS डिस्कस करेंगे। आईआर की क्लासेस मंडे से फिर कंटिन्यू हो जाएंगी। सुन लो, तीसरे पेपर में सबसे बड़ा पोर्शन है इकोनॉमी का। मैंने इसे ना दो पार्ट में लिखा है, यहाँ पे आपको ना कृषि अलग दिख रहा होगा, कृषि और खाद्य संबंधी मुद्दे। बेसिकली जब हम इकोनॉमी का SYLLABUS देखते हैं और पेपर का पैटर्न देखते हैं तो इकोनॉमी वाले पोर्शन से अभी मैं नंबर पे आऊंगी, लेकिन इकोनॉमी में कृषि वाले पोर्शन का काफी बड़ा रोल है। कृषि और खाद्य संबंधी मुद्दे अभी जब हम SYLLABUS डिस्कस करेंगे तो भी देखेंगे। इन दोनों को मिला के आप कह सकते हो कि भाई एक तो थर्ड पेपर में हमें पूरी इकोनॉमिक्स पढ़नी है, यानी अर्थव्यवस्था अर्थशास्त्र पढ़ना है। दूसरा हमें इकोनॉमिक्स में आंतरिक सुरक्षा पढ़नी है। ध्यान रखिएगा, ये आंतरिक सुरक्षा कौन पढ़ाएगा आपको, ये मैं पढ़ाऊंगी, ठीक है, ध्यान रखना, इंटरनल सिक्योरिटी। तीसरा पार्ट है इस थर्ड पेपर में आपदा प्रबंधन पढ़ना है। और फोर्थ पेपर इसमें है जैव विविधता और पर्यावरण, इसी में आएगा। और पांचवा पार्ट है इसका साइंस एंड टेक्नोलॉजी। बात समझ में आई? यानी पांच सब्जेक्ट से मिलता है, मिलके बनता है आपका पेपर थ्री। क्या क्या है इसमें? आपका पूरा इकोनॉमिक्स है, आपकी इंटरनल सिक्योरिटी है, इसके अलावा आपदा प्रबंधन है, पर्यावरण पारिस्थितिकी है, और साथ ही आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी है। ध्यान रखिएगा, पांच विषयों से मिलके बनता है आपका साइंस एंड टेक। अब एक बार इतना तो सबको पता होगा, कई बच्चे ऐसे भी होंगे जो तैयारी किए हुए तीन चार महीने हो गए होंगे, लेकिन उन्होंने कोशिश ही नहीं की ना समझने की, कौन समझेगा SYLLABUS, क्या जरूरत है, बस पढ़ना शुरू करो। इस रेस से पढ़ते हो तो फिर सोचने वाली बात है, यहाँ पे गंभीर बात है भाई, जो पढ़ रहे हो कम से कम देख लो पढ़ना क्या है, किस पेपर में क्या है, ये तो हाल है, है ना। अब इतना समझ में आ गया। अब यदि हम रेशियो की बात करें, यदि हम इसके रेशियो की बात करें तो ध्यान रखना, यदि हम 18, 19, 20, 21 इत्यादि के पेपर को भी देखें, यदि इकोनॉमी का रोल 50 नंबर का आ रहा है अर्थव्यवस्था वाले, ध्यान रखना खाली अर्थव्यवस्था नहीं, कृषि और खाद्य उद्योग को मैंने अलग किया, इस पार्ट से लगभग आपको 60, 55, 50, 50, 50 का रेशियो मिलेगा। यानी ओवरऑल इन दोनों को मिला दे तो पूरी अर्थव्यवस्था हो गई। यहाँ पे मैंने कृषि और खाद्य उद्योग इसलिए अलग से लिखा है क्योंकि ये अलग से मेजर पार्ट है इकोनॉमिक्स का, और इस अलग से, इस पार्ट से लगभग 50 नंबर के क्वेश्चन आते हैं। यानी हम यदि पूरी इकोनॉमिक्स को जोड़ दें तो लगभग आपको 250 नंबर में से 100 से 110 का इकोनॉमिक्स से डायरेक्ट मिलेगा। यानी 110 नंबर का रेशियो है इकोनॉमिक्स का मेंस के अंदर। और पीटी में तो भाई यदि आपके कंसेप्ट क्लियर हैं, आपने पिछले सालों के क्वेश्चन देखे हैं, बहुत सरल क्वेश्चन होते हैं, और वो आपको कठिन क्यों लगते हैं? क्योंकि आपके ना कंसेप्ट क्लियर नहीं है। StudyIQ IAS Hindi पे अतुल जैन सर बहुत ही शानदार तरीके से इकोनॉमी पढ़ा रहे हैं, आप उनसे पढ़ सकते हैं, आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। याद रखना इकोनॉमिक्स के लिए ना सबसे इंपॉर्टेंट होता है कंसेप्ट का क्लियर होना, बिल्कुल पानी पानी, मतलब दिख जाए कि हाँ क्या है क्या नहीं है, कैसे घटेगा कैसे बढ़ेगा, पूरा कंसेप्ट का खेला है, याद करने से नहीं होगा, और साथ ही करंट से रिलेट करना होगा। यानी पीटी में भी इकोनॉमिक्स का अच्छा खासा रोल है। अब यदि हम इन तीन क्षेत्रों की बात करें जिसमें हम विज्ञान और प्रौद्योगिकी को लेंगे, पर्यावरण को लेंगे और आपदा प्रबंधन को लेंगे, यदि इन तीन क्षेत्रों की बात करें, इन तीनों से मिला के लगभग 100 नंबर का आपको देखने को मिलेगा। इसमें कभी पर्यावरण से 2-3 क्वेश्चन आ जाए, है ना, आपदा प्रबंधन से 1-2 क्वेश्चन आ जाए, तो इस तरीके से तीनों पार्ट मिला के लगभग 100 नंबर का आता है। और आपका लास्ट पार्ट बन गया, बच गया इंटरनल सिक्योरिटी यानी सुरक्षा। इसमें आपको 40, 45, 50, 50 नंबर का आप मान के चलो कि 50 नंबर का आपको देखने को मिलेगा। किससे? सिक्योरिटी से, इंटरनल सिक्योरिटी से, जो कि मैं पढ़ाऊंगी आप लोगों को। इस तरीके से आपका पेपर 3 कंप्लीट होता है। हमने देखा हम क्या-क्या पढ़ते हैं इसमें, हमने देखा कितना कितना रेशियो रहता है। तो इकोनॉमिक्स आपका लगभग 110 नंबर के आसपास, 100 से 110 के आसपास, वो वेरी करता है 5-10 नंबर कभी-कभी इधर उधर। और तीन सब्जेक्ट मिला के, जिसमें साइंस एंड टेक, आपदा प्रबंधन और इसके साथ ही आपका पर्यावरण, इन तीनों से मिला के आपको लगभग 100 नंबर का मिलेगा मेंस के अंदर। और सिक्योरिटी लगभग 50 नंबर का। बात समझ में आई? अब यदि हम पीटी के दृष्टिकोण से देखें इस पेपर में, तो पीटी <coughs> के दृष्टिकोण से आप जानेंगे कि सबसे इंपॉर्टेंट तो इकोनॉमिक्स है, इसमें कोई शक नहीं है। मतलब यदि मैं थर्ड पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं, साथ ही इकोनॉमिक्स के साथ पर्यावरण से आपको भरपूर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अब कई बच्चे सोचते हैं कि पर्यावरण के क्वेश्चन हम रट के चले जाएंगे तो हमारा हो जाएगा, तो वो एक सपना देख रहे हैं। पर्यावरण भी आपका पूरा कंसेप्चुअल बेस होता है, आपको बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा एक एक कंसेप्ट को, तब जाके वहां आपका दिमाग काम कर पाएगा। हाँ, कुछ फैक्ट का रोल होता है, लेकिन वो तब फैक्ट भी तब याद होंगे जब आपका कंसेप्ट क्लियर होगा। ठीक है, अब एक एक करके हम बिंदुओं पे चर्चा कर लेते हैं। क्या चर्चा करेंगे? सबसे पहला पार्ट हम देखेंगे इकोनॉमी, यानी अर्थव्यवस्था वाला जो पार्ट है उसको हम पहले समझेंगे कि आखिर इसमें हमको पढ़ना क्या है। ठीक है, तो पहला आपको लिख के छोड़ दिया गया है आर्थिक विकास में यदि देखें तो ये लिख के छोड़ दिया गया है। देखो भाई, भारतीय अर्थव्यवस्था यानी इंडियन इकोनॉमी और योजना से संबंधित मुद्दे, यानी भारतीय अर्थव्यवस्था और योजना से संबंधित मुद्दे, संसाधन जुटाना, खाली ये लिख के छोड़ दिया है संसाधन जुटाना, वृद्धि, विकास और रोजगार। ठीक, यहां पे आप देखोगे कि ऑलमोस्ट पूरी इकोनॉमी का क्रक्स दिखेगा। इस पार्ट में हमको भारतीय अर्थव्यवस्था और योजना से संबंधित मुद्दे क्या हैं, संसाधन जुटाना यानी किस किस प्रकार के संसाधन होते हैं, उन संसाधनों के सशक्तिकरण में क्या क्या चुनौतियां हैं, उनके लिए सरकार क्या क्या कर रही है, क्या क्या सुझाव हो सकते हैं, इतने डायमेंशन से हमको पढ़ना पड़ेगा। इसके साथ ही वृद्धि और विकास और रोजगार। अब हम इस SYLLABUS को डिकोड करते हैं। देखो, जो सबसे पहला पार्ट है, जैसे हमने देखा योजना, भारतीय अर्थव्यवस्था और योजना से संबंधित मुद्दे, तो योजना में हमें क्या देखना पड़ेगा? जब भी, भी योजना की बात आएगी तो हमें पता होना चाहिए भाई योजना का अर्थ क्या होता है, प्लानिंग का अर्थ क्या होता है, साथ ही आर्थिक विकास में प्लानिंग की आवश्यकता क्यों है, यानी यदि हमें आर्थिक विकास करना है तो प्लानिंग करने की क्या जरूरत है। ठीक है, और साथ ही प्लानिंग के उद्देश्य क्या होते हैं। इसके साथ और क्या देखना पड़ेगा हमें, थोड़ा हमें इतिहास में भी जाना पड़ेगा कि भाई भारतीय योजना का इतिहास क्या रहा है, कैसे इसकी शुरुआत हुई, भारतीय योजना की तकनीकें कौन-कौन सी हैं, और साथ ही हमें देखना पड़ेगा भारतीय योजना की उपलब्धियां क्या हैं और असफलताएं क्या हैं। यानी जब हम नियोजन की कमियां, असफलताएं देख लेंगे, उपलब्धियां देख लेंगे, और असफलताएं देखने के बाद हमें देखना पड़ेगा कि इसमें क्या-क्या सुधार हो सकते हैं। और फाइनली योजना को बनाने वाला जो मेन आयोग था वो समाप्त हो गया है।
उसके स्थान पे नीति आयोग आया। तो ऐसे में नीति आयोग वर्सेस योजना आयोग के ऊपर भी आपकी दृष्टि एकदम क्लियर होनी चाहिए। नीति आयोग को आप पॉलिटी में भी पढ़ते हो, योजना आयोग तो अब खत्म ही हो, हो चुका है। नीति आयोग को आपको इकोनॉमिक्स के नजरिए से भी पढ़ना पड़ेगा कि भाई आखिर क्या कमी थी, कुछ कमी होंगी योजना आयोग में तभी तो खत्म किया उसको, है ना। तो योजना आयोग में क्या कमी थी, नीति आयोग क्यों बना, नीति आयोग और योजना आयोग में डिफरेंसेस क्या है, नीति आयोग कैसे बेहतर कर रहा है, अभी भी क्या कमियां हैं, उनमें सुधार की क्या गुंजाइश है। तो इन पूरे के पूरे मुद्दों के ऊपर आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, ठीक है। यानी पहला जो पॉइंट हमने देखा, योजना से संबंधित मुद्दे, यानी योजना का इतिहास, अर्थ, उद्देश्य, उसका तकनीक, उसकी सफलता, उसकी कमियां, उसके सुझाव और नीति आयोग, ये सब कुछ आपको पढ़ना पड़ेगा पहले टॉपिक के अंतर्गत। दूसरा टॉपिक की बात कर लेते हैं, संसाधन जुटाना। खाली ये लिख के छोड़ दिया है संसाधन जुटाना, तो तुरंत हमारे दिमाग में आना चाहिए भाई कैसे संसाधन आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए, कैसे संसाधन। तो तीन प्रकार के संसाधन होते हैं यदि हम देखें तो। भाई वित्तीय संसाधन जुटाना है हमको, मानव संसाधन जुटाना है और प्राकृतिक संसाधन जुटाना भी है। और प्राकृतिक संसाधन जो हमारे पास हैं उनका प्रयोग भी हमें बेहतर तरीके से करना है। अब वित्तीय संसाधनों की किसी भी राष्ट्र के विकास में सबसे ज्यादा जरूरत होती है। मतलब पैसा नहीं होगा तो विकास कहां से होगा। भारत जैसा देश बड़े स्तर पे वित्तीय संसाधन जुटाने के लिए अलग अलग आंतरिक नीतियां लेके आता है और आंतरिक तौर पे जब वित्तीय आवश्यकता पूरी नहीं होती तो हम अन्य देशों से लोन लेते हैं, अन्य संस्थाओं से लोन लेते हैं। क्यों ले रहे हैं? वित्तीय संसाधन जुटाने के लिए। वित्तीय संसाधन जुटेंगे तभी ओवरऑल इकोनॉमी का विकास होगा, अर्थव्यवस्था का विकास होगा। इसी के साथ यदि हम मानव संसाधन देखें तो जैसा मैंने आपको बताया था, जनसांख्यिकी लाभांश भारत में है 15 से 35 वर्ष की कार्यशील आयु है, लेकिन उस संसाधन, उस मानव को मानव संसाधन कैसे बनाए? अभी भी बहुत सारे मानव घूम रहे हैं, है ना, ताश खेलते हुए मिल जाएंगे आपको, डंडे उठाए हुए, पत्थर फेंकते हुए मिल जाएंगे, धर्म, जाति, क्षेत्र, भाषा के आधार पर लड़ते हुए मिल जाएंगे। तो वो मानव, उस उस मानव को हम मानव संसाधन नहीं कह सकते हैं। मानव संसाधन का मतलब होगा कि हम वो शिक्षित हो, वो स्वस्थ हो, वो स्किल्ड हो और राष्ट्र के विकास में वो अपनी भूमिका निभा सके। तो इस पूरे मुद्दे की चर्चा आपको इकोनॉमी के अंदर करनी पड़ेगी। अभी मैं बताऊंगी डिटेल से। जैसे यदि हम देखें कि भाई संसाधनों के प्रकार, यानी वित्तीय, मानवीय और प्राकृतिक संसाधन, संसाधन जुटाने की आवश्यकता क्यों है?
इसका भी तो पता होना चाहिए, क्यों वित्तीय संसाधन लाएं, क्यों मानव संसाधन बनाएं, क्यों प्राकृतिक संसाधनों का हम बेहतर प्रयोग करें। इसके साथ ही बचत और निवेश की भूमिका भी आपको इसी के अंतर्गत देखनी पड़ेगी कि भाई बचत और निवेश की क्या भूमिका है वित्तीय संसाधन जुटाने के संदर्भ में। अब यदि हम पहले वित्तीय संसाधनों की बात करें, वित्तीय संसाधनों में आपको देखना पड़ेगा जैसे सरकारी संसाधन कर और गैर कर है, जैसे राजकोषीय और मौद्रिक नीति है। इस राजकोषीय और मौद्रिक नीति के माध्यम से कैसे वित्तीय संसाधन जुटाने का काम किया जाता है, यहां पे आप समझ सकते हो कि भाई राजकोषीय नीति क्या होती है, मौद्रिक नीति क्या होती है, है ना। इसके साथ ही और संसाधन कैसे आएंगे, तो बैंकिंग क्षेत्र, एनबीएफसी वगैरह आपको डिटेल से देखना पड़ेगा। पूंजी बाजार, शेयर मार्केट का बड़ा आजकल आप नाम सुन रहे होंगे, है ना, हालांकि वो नाम नेगेटिव परिप्रेक्ष्य में सुन रहे होंगे अडानी के कारण, वैसे भी आपको पता होगा शेयर मार्केट के बारे में। तो पूंजी बाजार की पूरी व्यवस्था आपको पता होनी चाहिए। हम कुछ वित्तीय संसाधन बाहरी स्रोतों से लेते हैं, जैसे एफडीआई लाएंगे, एफआईआई लाएंगे, यानी देश के अंदर वित्तीय संसाधन पैदा करने का प्रयास करेंगे। और जब देश के अंदर वित्तीय संसाधन प्राप्त ना हो तो हम विदेशों से निवेश को प्रवाहित करने का प्रयास करेंगे। तो हमें ये पूरे कंसेप्ट पता होने चाहिए इकोनॉमिक्स में, एफडीआई क्या है, एफआईआई क्या है, बैंकिंग क्षेत्र क्या है, पूंजी क्षेत्र क्या है, ठीक है। इसके साथ एनबीएफसी की अवधारणा क्या है, राजकोषीय नीति क्या है, मौद्रिक नीति क्या है, तुरंत टिप्स पे होनी चाहिए चीजें, और मैं बताऊंगी उसके लिए करना क्या है। साथ ही अब जब हमारा इन्वेस्टमेंट से <clears throat> आवश्यकता पूरी नहीं हो रही तो हमें उधार लेना पड़ेगा, तो सार्वजनिक उधार और सार्वजनिक ऋण का प्रबंधन कैसे करते हैं हम, और विकास के लिए संसाधन जुटाने में कौन-कौन सी चुनौतियां सामने आती हैं। इतना जब आप पढ़ोगे ना तो आपको ये सेकंड वाला पार्ट कंप्लीट होगा, यानी संसाधन जुटाने में आपको ये पता होना चाहिए कि भाई कौन-कौन से संसाधन और उन संसाधन जुटाने की जरूरत क्या है, और फिर किस-किस तरीके का कंसेप्ट इसमें पढ़ने पड़ेंगे, कैसे कैसे हम संसाधन जुटा सकते हैं। इसी संसाधन जुटाने में यदि मानव संसाधन की बात करें तो उसके लिए भी आपको क्या होता है मानव संसाधन, जनसांख्यिकी लाभांश पे कई बार क्वेश्चन पूछा गया है इकोनॉमिक्स में भी, जनसांख्यिकी लाभांश क्या है, है ना, उसके, उसकी आर्थिक अवधारणा क्या है, उसके लिए सरकार के प्रयास क्या क्या हैं, क्या क्या कमियां हैं उन प्रयासों की, और क्या क्या सुझाव दे सकते हैं हम, है ना। तो इस तरीके के सारे डायमेंशंस को आपको समझना पड़ेगा, तब जाके आपका फर्स्ट टॉपिक का सेकंड पार्ट यानी संसाधन जुटाना कंप्लीट होगा। बात समझ में आई?
क्या बोल रहे हो मैम, पूंजी बाजार के साथ हम मुद्रा बाजार पढ़ते हैं, इसमें मुद्रा बाजार नहीं पढ़ना। नहीं, मुद्रा बाजार बिल्कुल पढ़ना है भाई, बिल्कुल पढ़ना है, ध्यान रखना। राम राम भाई, राम राम। चलें आगे, अब बात कर लेते हैं <clears throat> तीसरा जो मुद्दा था इसमें, तीसरा मुद्दा था ना वृद्धि, विकास और रोजगार। तो वृद्धि और विकास को हम एक साथ देखेंगे। भाई हमें ये पता होना चाहिए जब हम डेवलपमेंट पढ़ते हैं, देखो ग्रोथ होता है यानी वृद्धि का मतलब होता है ग्रोथ और विकास का मतलब होता है डेवलपमेंट। यानी कि हम जब डेवलपमेंट पढ़ेंगे तो हमें पता होना चाहिए कि भाई विकास और समृद्धि यानी डेवलपमेंट और ग्रोथ का अर्थ क्या है, इन दोनों के बीच में अंतर क्या है, यानी क्या ग्रोथ और डेवलपमेंट एक ही चीज है क्या, या दोनों में डिफरेंस है, इस पूरे कंसेप्ट का पता होना चाहिए। विकास और वृद्धि के निर्धारक कौन-कौन से हैं, विकास का महत्व क्या है आर्थिक विकास का, और वर्तमान में इसकी सीमाएं क्या है कि भाई हम विकास तो कर रहे हैं लेकिन इस विकास को करने के क्रम में हम सततता को ध्यान नहीं रख रहे हैं। तो आप जो सोचते हो ना कि पर्यावरण अलग है, इकोनॉमी अलग है, सोसाइटी अलग है, याद रखिएगा सब आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। अब आप जब विकास की अवधारणा पढ़ोगे और उसमें सततता का ध्यान नहीं रखोगे, यानी इंक्लूसिव ये आ, क्या बोलते हैं इसको, पर्यावरण का ख्याल नहीं रखोगे, तो कहीं ना कहीं आपका आर्थिक विकास वर्तमान में विफल है, सीधी सी बात है। तो ध्यान रखना उसकी सीमाएं क्या हैं। जॉबलेस ग्रोथ के ऊपर सीधा क्वेश्चन पूछा गया है UPSC में, और आगे भी पूछ सकता है कि भाई जॉबलेस ग्रोथ क्या है। भाई भारत में ग्रोथ हो रही है लेकिन वो जॉबलेस है, तो आपको पता होना चाहिए ना, कुछ डेटा भी आपको यहाँ पे पता होना चाहिए, आपको कुछ कंसेप्ट भी पता होना चाहिए। इसके साथ ही प्रो पुअर ग्रोथ, यानी ग्रोथ तो हो रही है लेकिन कुछ ही लोगों की ग्रोथ हो रही है। आपने डेटा भी देखा होगा, मैंने मुद्दे की बात में पढ़ाया भी है कि चालीस परसेंट, एक परसेंट लोगों के पास चालीस परसेंट संपत्ति, यानी ग्रोथ दिखी लेकिन उस ग्रोथ कितने लोगों के हाथ में है भाई, वो पैसा कितने लोगों के हाथ में है। यानी ये है देश, अब इतने लोगों के हाथ में पैसा है, ये बाकी क्या कर रहे हैं। चलो यहां तक भी ठीक है, कम से कम अपना आवश्यकता तो पूरी हो रही है। ये जो वर्ग है, ये ये जो भूखा मर रहा है, ये इसके लिए क्या हो, ठीक है। ये सारे के सारे कंसेप्ट आपको पढ़ने पड़ेंगे। संतुलित और असंतुलित विकास और विकास के आयाम कौन-कौन से हो सकते हैं, ध्यान रखिएगा। ये जब आप पढ़ोगे विकास के लिए दृष्टिकोण जब आप देखोगे तो भाई बाजार आधारित दृष्टिकोण क्या है विकास के लिए, राज्य की भूमिका क्या है विकास में, नियोजित दृष्टिकोण क्या है विकास के लिए, मिश्रित अर्थव्यवस्था दृष्टिकोण क्या है विकास के लिए। यानी हम विकास के लिए किस दृष्टि, भाई कितने दृष्टिकोण होते हैं विकास के लिए। या तो आप बाजार का विकास कर दो तो विकास हो जाएगा, या राज्य विकास का दायित्व अपने हाथ में ले, है ना। या तो मतलब इसको और इजी वे में समझ सकते हो, या तो हम पूरी तरीके से पूंजीवाद ले आए, पूंजीपतियों पे छोड़ दे विकास, या हम पूरी तरीके से समाजवाद ले आए, यानी राज्य को पूरा अधिकार दे दे विकास का, या फिर हम मिश्रित अर्थव्यवस्था को लाए जो कि हमने स्वतंत्रता के बाद अपनाई, है ना। तो मिश्रित अर्थव्यवस्था में पूंजीवाद और समाजवाद दोनों का मिश्रण होता है। तो कौन सा मॉडल बढ़िया है विकास के लिए, किस मॉडल की क्या कमियां हैं, उन कमियों को भी हमें डिटेल से देखना पड़ेगा। साथ ही विकास और विकास के लिए क्या-क्या चुनौतियां हैं, और चुनौतियों से ही काम नहीं चलेगा बल्कि उनका समाधान क्या-क्या हो सकता है। ध्यान रखना, आप UPSC एस्पिरेंट हो, आईएएस बनने वाले हो, तो आपकी नजर मछली की आंख पे यानी समाधान पे जरूर नजर होनी चाहिए। आपसे यदि कोई क्वेश्चन UPSC में पूछ भी लिया जाता है ना कि भाई इसकी क्या समस्याएं हैं, तो केवल आप समस्याएं लिख के छोड़ नहीं दोगे, आपको समाधान हमेशा आपके दिमाग में होने चाहिए, आपको समाधान हमेशा बताने पड़ेंगे। तो इंडियन इकोनॉमी का जो तीसरा आधार था विकास, आप समझे विकास को कैसे हमें पढ़ना पड़ेगा, किन किन मुद्दों को समाहित करना पड़ेगा, चाहे विकास के मॉडल हैं, चाहे सतत विकास से विकास को जोड़ना है, जॉबलेस ग्रोथ है, विकास और समृद्धि क्या है, अंतर क्या है, निर्धारक क्या है, इतना डिटेल से आपको पढ़ना पड़ेगा, तब जाके आपका एक टॉपिक कंप्लीट होता है, जिसे डेवलपमेंट एंड ग्रोथ कह रहे हैं, पहले टॉपिक के अंतर्गत जो आता है। बता दो, समझ में आया? <clears throat> ये टॉपिक नहीं है मनोज, ध्यान रखना। अब ये बोल रहे हैं मैम जॉबलेस ग्रोथ और प्रो पुअर ग्रोथ नए टॉपिक जोड़े हैं क्या? ये टॉपिक नए नहीं जोड़े हैं, टॉपिक तो ये है बस। जो आप SYLLABUS देखते हो UPSC की साइट पे या अन्य जगह, तो आपको खाली ये लाइन मिलेगी। मैं तो इस लाइन को डिकोड कर रही हूं, मैं तो आपको ये बता रही हूं कि योजना है तो इसके अंदर क्या क्या आएगा, संसाधन है तो इसके अंदर क्या क्या पढ़ना है आपको, वृद्धि और विकास है तो यहाँ पे क्या क्या पढ़ना है। अब हम आते हैं रोजगार, ठीक है। जॉबलेस ग्रोथ को आप रोजगार वाले इशू में भी आप पढ़ सकते हो, वो है तो इकोनॉमी का ही पार्ट ना। अब यदि हम रोजगार की बात करें, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए भाई रोजगार का मतलब क्या होता है, क्या परिभाषा है रोजगार की, रोजगार की प्रकृति क्या है, ग्रामीण रोजगार क्या है, शहरी रोजगार क्या है, औपचारिक रोजगार क्या है, अनौपचारिक रोजगार क्या है। साथ ही आपको यह भी पता होना चाहिए कि रोजगार से संबंधित जो शर्तें हैं, चाहे वो श्रम बल भागीदारी है, रोजगार दर है, कार्यशील आयु जनसंख्या है, और इनसे जुड़े मुद्दे जो आप अलग-अलग जगह पढ़ते हो ना, सोशल जस्टिस में, सोसाइटी में, कि भाई बाल श्रम का मुद्दा, जिसको रोजगार चाहिए उसको तो मिल नहीं रहा और आप अनावश्यक तौर पे बाल श्रम को बढ़ावा दे रहे हो। आपको ये भी देखना पड़ेगा ना, इकोनॉमी के नजरिए से भी पढ़ना पड़ेगा। महिलाओं के साथ कार्य के आधार पे जो विभेद होता है उसको भी आपको देखना पड़ेगा, है ना। याद रखिएगा, अलग अलग नहीं है SYLLABUS, सारे के सारे टॉपिक आपस में जुड़े हुए हैं। और जब आप एक बार अपना SYLLABUS अच्छे से कंप्लीट कर लेते हैं, मतलब पूरा अच्छे से पढ़ लेते हैं, तो फिर ये विभेद नहीं रह जाता कि क्या इकोनॉमिक्स, क्या एनवायरमेंट, क्या एथिक्स, क्या सोसाइटी, क्या पॉलिटी। आप सबको इंटरलिंक करके जब आंसर लिखते हैं, बहु इसे बोलते हैं अंतर्विषयक दृष्टिकोण, यानी आपके आंसर में हर एक विषय दिखना चाहिए, जुड़ाव दिखना चाहिए आपस में। और वो कब दिखेगा? जब आपने अच्छे से SYLLABUS के एक एक बिंदु को समझ के पढ़ा है, अपने कंसेप्ट क्लियर किए हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब हमें देखना पड़ेगा रोजगार में रोजगार का क्षेत्रीय वितरण जी, अलग अलग क्षेत्रों में क्या स्थिति है रोजगार की, रोजगार की गुणवत्ता। इसी रोजगार में जैसे आप देखोगे बेरोजगारी वगैरह जब पढ़ोगे तो प्रच्छन्न बेरोजगारी इत्यादि, बेरोजगारी के अनेक प्रकार आप पढ़ते हो, वो पीटी के लिए भी इंपॉर्टेंट है, मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट है। साथ ही रोजगार जो कम हो रहा है उसके कारण क्या है, तो कारणों पे देखो, जब SYLLABUS आपने इस तरीके से डिकोड किया ना तो आपके दिमाग में होना चाहिए कि भाई रोजगार पढ़ना है ना तो क्या क्या पढ़ूं, और जब क्या क्या पढ़ूं वाला जो बात आपके दिमाग में आएगी तब आप समझोगे कि भाई हमें तो कारण भी पता होने चाहिए। तो कारण ना आपके टिप्स पे होने चाहिए, भाई ये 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 कम से कम आठ दस पॉइंट। या आप जब एग्जाम हॉल में बैठते हो ना, आप सोचते हो कि हाँ मतलब आराम से सोचने का टाइम मिलेगा और आराम से सर ऊपर करके सोचेंगे, है ना, या ऐसे सोचते हैं कुछ लोग, अपना अपना तरीका होता है सोचने का। तो मैं बता दूं भाइयों और बहनों, देवियों और सज्जनों, इतना टाइम नहीं मिलता है वहां पे। तीन घंटे होते हैं, बीस क्वेश्चन लिखने होते हैं, एक क्वेश्चन में सात से आठ मिनट मिलते हैं बस। उस सात से आठ मिनट में आपको ड्राफ्टिंग भी अपने दिमाग में सोचनी है, पूरा आंसर भी लिखना है, बेहतर कंक्लूजन भी लिखना है। तो ऐसे में आपको SYLLABUS के कुछ कुछ बिंदुओं को समझ के याद करके जाना पड़ेगा, रेडीमेड बना के जाना पड़ेगा वहां पे। बात समझ में आ रही है? इतना आसान अगर आईएएस हो तो सब बन जाएं। जब आईएएस बनते हो ना तो आपको पता नहीं है आपके जीवन में कितने परिवर्तन आ जाते हैं, आईएएस बनते हो, आईपीएस बनते हो, ठीक है। तो बहुत बड़ी जॉब है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, तो बहुत ज्यादा मेहनत भी है, लेकिन सही दिशा में और सही स्ट्रेटेजी के साथ मेहनत, स्मार्ट वर्क। साथ ही कार्यबल का पुनर्गठन और रोजगार सृजन के लिए क्या-क्या सरकारी पहलें हैं, यानी सरकार क्या-क्या प्रयास कर रही है रोजगार को बढ़ाने के लिए, जिसमें आप एजुकेशन से लेके स्किल से लेके या रोजगार से संबंधित अलग-अलग योजना योजनाएं भी आपको इकोनॉमी में पता होनी चाहिए, ठीक है।
यहां तक किसी भी बच्चे को दिक्कत? जो फर्स्ट टॉपिक था, यानी फर्स्ट टॉपिक में काल खाली इतना लिख के छोड़ दिया जो आपको ये ब्लू लाइन से दिख रहा है। जब हमने इसको डिकोड किया तो हमने देखा कि भाई केवल इतना ही नहीं है, खुश नहीं होना है, इसके अंतर्गत <clears throat> हमें बहुत आ, बड़े आधार पे या बिल्कुल जोड़ तोड़ तोड़ के हमको SYLLABUS को कवर करना पड़ेगा, जिसमें हमने ये सब चीजें देखी रोजगार तक। आप लोगों का एक दो क्वेश्चन ले लेती हूँ, फिर अगले टॉपिक पे आती हूँ, मतलब अगला मुद्दे पे आती हूँ। अच्छा, आपस में वाह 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 वाह, इतनी बढ़िया वार्तालाप, मतलब कितना बढ़िया चैटिंग का एक माध्यम है ना लाइव क्लासेस। भाई सुबह सुबह उठ के आई हूँ, ऑनेस्टली बता रही हूँ, गला ना इतना खराब है, इतना खराब है, मतलब दर्द कर रहा है यहाँ से, थ्रोट पेन हो रहा है भयंकर, लेकिन फिर भी उठी हूँ कि हाँ नहीं मुझे पढ़ाना है। तो भाई पढ़ लो, आपस में वार्तालाप करने का दूसरा मंच तलाश लो, मेरे से क्वेश्चन पूछ लो। वैभव thank you. Manoj क्या बोल रहे हो मैम, बीस में से कितने प्रश्न का सारे करे या जो आता है वही करे? देखो पहली बात तो यह है कि सारे ही करने चाहिए यदि रैंक लगानी है तो। दूसरी बात है कि यदि बिल्कुल ही नील बट्टे सन्नाटा है, पीटी में तो फिर भी तुक्का लगा सकते हो कि भाई चार ऑप्शन है। हमारे हरियाणा में ना एक कहावत चलती है, आन देगा तीर बिटोड़े में, आपको नहीं समझ में आएगा, हरियाणवी लोगों को ही समझ में आएगा। एनीवे कि तुक्का, या इसका हम बोल सकते हैं तुक्का लग सकता है आपका पीटी में, क्योंकि चार ऑप्शन है, आपको एक ऑप्शन में से चुनना है, आपने ये चुन दिया। लेकिन मेंस में क्या करोगे, अब बिल्कुल ही नहीं आता तो क्या लिखोगे, बात ये भी है ना। अब वहां पे मतलब ये तो नहीं लिख के आओगे कि मोहब्बत भी जरूरी थी, बिछड़ना भी जरूरी था, है तेरी आंखों के दरिया का क्या है डैश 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 जो भी है, तो ये तो गाने तो नहीं लिख के आओगे। तो इसलिए प्रयास तो यही होना चाहिए कि बीस के बीस क्वेश्चन करें, लेकिन फालतू में मान लो अगर कोई क्वेश्चन नहीं ही आ रहा है, वहां पे बकवास करने से अच्छा है कि छोड़ दें हम। हालांकि इतना पढ़ लेते हो कि आप कुछ ना कुछ तो लिख ही सकते हो उसके लिए, तो फिर उसके लिए आप फ्रेमिंग कर सकते हो यदि टाइम नहीं है तो। वो फिर जब हम आंसर राइटिंग पे आएंगे तो हम बात करेंगे, ठीक है, ध्यान रखना। अब बात कर लेते हैं दूसरा मुद्दा जो हमारे इकोनॉमिक्स में हमें पढ़ना है वो है समावेशी विकास और इससे उत्पन्न होने वाले मुद्दे। ये लिख के छोड़ दिया गया है समावेशी विकास। तो क्या है समावेशी विकास? सबसे पहले तो दिमाग में आना चाहिए भाई समावेशी विकास क्या है, समावेशी विकास के तत्व कौन कौन से हैं, आधार कौन कौन से हैं, ठीक। अब हमें यह देखना पड़ेगा कि क्या है, इसके आधार कौन कौन से हैं, और हम UPSC अलग से क्यों बात कर रहा है इंक्लूसिव ग्रोथ की, समावेशी विकास की। <coughs> सॉरी गाइज, थोड़ी सी तबीयत नासाज है, होप यू विल अंडरस्टैंड। बीच बीच में खांसी आएगी, झेल लेना थोड़ा, और थोड़ा अपना ख्याल रखो। ये मौसम ऐसा है, सब बीमार पड़ रहे हैं, मतलब मेरे सर्कल में मैक्सिमम लोग बीमार हैं अब, तो थोड़ा सा ख्याल रखो अच्छे से अपनी सेहत का, क्योंकि जब बीमार होते हैं ना और उसकी वजह से टाइम वेस्ट होता है तो बड़ा खलता है, है ना, स्टूडेंट लाइफ में बेसिकली। तो ध्यान रखिएगा। अब हमें ये देखना पड़ेगा कि भाई आखिर इस समाविकास, इस समावेशी विकास की आवश्यकता क्यों है। इस आवश्यकता में भी हमें कुछ पॉइंट्स बिल्कुल रेडीमेड होने चाहिए। समावेशी विकास के संकेतक क्या क्या हैं, आखिर वो कौन कौन से चिन्ह है, संकेतक हैं, जब हम ये सोचेंगे कि इस देश का विकास समावेशी विकास हो रहा है, है ना। साथ ही भारत में समावेशी विकास को प्राप्त करने यानी हासिल करने में कौन कौन से चैलेंजेस हैं, क्या क्या चुनौतियां हैं, और बारहवें जो पंचवर्षीय योजना, और क्योंकि बारहवीं पंचवर्षीय योजना का थीम ही था समावेशी विकास, तो वहां पे समावेशी विकास के लिए आपको काफी सारे विषय मिल जाएंगे कि भाई समावेशी विकास को कैसे प्राप्त करें, क्या क्या चुनौतियां आ रही हैं, क्या क्या सुझाव हो सकते हैं। तो ये सारे बातें जब आप देखोगे तब आपको समझ में आएगा समावेशी विकास और क्या है, है ना। बात समझ में आई, क्या आधार क्या है, आवश्यकता क्यों है, संकेतक क्या है, क्या क्या प्रयास किए जा रहे हैं, क्या क्या चुनौतियां हैं, क्या क्या सुझाव हो सकते हैं, ठीक है। तो इतना आपको पढ़ना पड़ेगा सेकंड टॉपिक के अंतर्गत। अब हमें ये देखना पड़ेगा सरकारी बजट। सरकारी बजट ये जो है ना, ये बच्चों का काफी मतलब एक कठिन वाला एरिया लगता है बच्चों को, ध्यान रखना। लेकिन मैं आपको यदि ये कहूं कि ये अगर आपने एक बार समझने में अपने दिमाग का इस्तेमाल कर लिया, यदि एक बार आपने इसको अच्छे से समझ लिया, तो फिर ये सबसे सरल पार्ट हो जाता है। सबसे सरल पता है क्यों हो जाता है? इसको पढ़ने का एक तरीका बताती हूँ। आप कहीं से भी, आप StudyIQ IAS Hindi की टीम बहुत ही शानदार पढ़ा रहे हैं, अतुल सर, आप उनसे इकोनॉमिक्स समझो या फिर आप कोई भी बुक पढ़ रहे हो, तो आप जब पढ़ते हो ना, ये नहीं खत्म हो गया भाई राजकोषीय घाटा पता है हमको, राजस्व घाटा पता है हमको, मौद्रिक नीति पता है हमको, मतलब खाली पता नहीं, कंसेप्ट बिल्डअप करो, उसमें एग्जाम्पल अपने दिमाग में सोचो, अच्छा ये होगा तो ये होगा। इकोनॉमिक्स ऐसे ही पढ़ी जाती है। और एक बार मेहनत करके ये वाला जो पोर्शन होता है ना, बजट, बजटिंग वाला, और ये सारे जो कंसेप्ट के होते हैं यहाँ पे, इन सबको एक बार नोट्स बना लो, शॉर्ट नोट्स बना लो इनका। एक बार मेहनत लगेगी, एग्जाम्पल दे दे के नोट्स बना लो, ताकि जब भी भी आपके, क्योंकि ये वो टॉपिक है जहां पे आपको हर दूसरे महीने में रिवीजन की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि ये भूलते बहुत जल्दी हैं, हमेशा कंफ्यूज हो जाते हैं राजस्व में, राजकोषीय में, मौद्रिक में, और अलग अलग जो टर्म्स आती हैं आर्थिक विकास में या जीडीपी में, जीएनपी में, अक्सर कंफ्यूजन होता है। तो आपको हर दो महीने बाद इसको पलटने की जरूरत पड़ती है इस वाले सेगमेंट को, बाकी तो सब कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगे आपके। तो इसके लिए एक बार मेहनत करके नोट्स बना लो, जहां से भी आप सुन रहे हो, लिख रहे हो, पढ़ रहे हो, उसके बाद उस नोट्स को ही बार बार रिवाइज करना है। अब हम बजटिंग वाला एरिया देखें, इसमें हमें क्या क्या पढ़ना है। तो ध्यान रखना, सबसे पहले तो सरकार बजट क्या होता है भाई, बजट की आवश्यकता क्या है, सरकारी बजट के घटक क्या है, हमें पता होना चाहिए राजस्व खाता क्या है, पूंजी खाता क्या है। राजस्व खाते की जब बात आएगी तो राजस्व प्राप्तियां और राजस्व व्यय, यानी हमें यह पता होना चाहिए कि राजस्व प्राप्तियां कौन कौन सी होती हैं, राजस्व व्यय कौन कौन से होते हैं। पूंजी खाते की जब बात आएगी तो वही पूंजीगत प्राप्तियां और पूंजीगत व्यय, तो हमें यह पता होना चाहिए ये कौन से होते हैं, ये कौन से होते हैं। 2017 में बजटीय प्रोसेस में बदलाव हुआ, तो वर्तमान में बजट कैसे पेश किया जाता है, क्या उसकी पूरी प्रोसेस होती है, इसको आप पॉलिटी में भी पढ़ते हो, मैं पढ़ाऊंगी आप लोगों को बजट की पूरी प्रोसेसिंग क्या होती है, कितने वाचन होते हैं, मतलब किस तरीके से इसकी शुरुआत होती है। ठीक, साथ ही सरकारी घाटा क्या होता है, कब आता है सरकारी घाटा, इस सरकारी घाटे के उपाय क्या क्या हो सकते हैं, सरकारी घाटे में क्या क्या चीजें आएंगी, तो राजस्व घाटा क्या है, राजकोषीय घाटा क्या है, प्राथमिक घाटा क्या है, इन सब को आपको मेंस, देखो पीटी के लिए ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, यहां से हर साल दो से तीन क्वेश्चन आपको मिलेंगे इस वाले एरिया से। अब ये मत बोलना दो से तीन, हाँ, हम ना पढ़ेंगे। <laughs> ध्यान रखना UPSC में ना एक एक नंबर के लिए लाखों लाखों लोग, हजारों हजारों लोग बाहर होते हैं। पीटी में लगभग पांच लाख के आसपास तो बैठते ही हैं, रिजल्ट कितना आता है लगभग मेंस में कितने, पंद्रह हजार के आसपास, तो पांच लाख में से पंद्रह हजार में आने का मतलब समझ रहे हो, एक एक नंबर की वजह से बाहर। तो इसलिए एक एक क्वेश्चन को मतलब सीरियसली लेना है, ध्यान रखना। तो इतना आपको पता होना चाहिए विद कंसेप्ट क्लियरिटी। राजकोषीय नीति क्या है, घाटे में कमी कैसे लाई जा सकती है, एफआरबीएम एक्ट क्या है, तो एफआरबीएम एक्ट में जो भी संशोधन होते हैं, जो भी करंट इश्यूज आते हैं वो सारा देखना पड़ेगा। फिर अन्य प्रकार के बजट होते हैं, बजट के कई भी प्रकार होते हैं, जैसे परिणाम शून्य आधारित है, महिला आधारित है, तो बजटों के प्रकार भी पता होने चाहिए आपको। बात समझ में आई? इतना जब आप पढ़ोगे और यहां से ना आप सोचते हो कि मेंस में यहां से क्वेश्चन नहीं आता, मेंस में तो जो आपने पहले बताए हैं ना दो तीन टॉपिक, वहां से क्वेश्चन आता है, आप खुश हो रहे हो, बड़ी सी स्माइल है चेहरे पे, यहां से तो क्वेश्चन आता ही नहीं है मेंस में।
<laughs> लेकिन एक बात बताओ, जब UPSC में ये दिया हुआ है, लिखा हुआ है SYLLABUS में, भाई अलग से लिखा हुआ है सरकारी बजट, तो कई किसी बार यहां से दो क्वेश्चन आ गए तो क्या करोगे बताओ? तो और वैसे भी ये वाला पार्ट तो आपको पीटी में पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि पीटी में ये नहीं पढ़ोगे तो पीटी पास नहीं होगा, क्योंकि इकोनॉमिक्स का आपके प्रारंभिक परीक्षा में काफी बड़ा रेशियो रहता है, जिसमें से एक बहुत बड़ा पार्ट ये कवर करता है। बात समझ में आई? तो इसलिए आपको इसको अच्छे से देखना है, ज्यादा एज्यूम नहीं करना है, ये तो आता ही नहीं है मेंस में, तो अच्छे से देख के जाना है और इसमें क्या क्या पढ़ोगे। और इस और ध्यान रखना, पूरे के पूरे इकोनॉमिक्स में आपको जो थोड़ी बहुत डिफिकल्टी आने वाली है, पहले हम ना हम क्या सोचते हैं, हम सोचते हैं पूरी इकोनॉमिक्स टफ है भाई, हमसे नहीं होएगा, बुखार चढ़ जाता है कई लोगों को सोच सोच के, इकोनॉमिक्स हमसे नहीं होएगा। पूरी इकोनॉमिक्स इतनी इजी है, रोजगार पढ़ने में क्या दिक्कत आएगी, विकास वृद्धि पढ़ने में क्या दिक्कत आएगी, भूमि सुधार पढ़ने में क्या दिक्कत आएगी आपको बताओ, या हम कहें कि समावेशी विकास पढ़ने में क्या दिक्कत आएगी, या हमने जो पहले मुद्दे पढ़े योजना और संसाधन, वित्तीय, मानवीय और प्राकृतिक, क्या दिक्कत, कुछ दिक्कत नहीं आएगी, बहुत मजा आएगा पढ़ने में। जो थोड़ी बहुत कठिनाई आप लोगों को इकोनॉमिक्स में आती है वो इस पार्ट में आती है। इसके लिए आप यदि 10 से 15 दिन अच्छे से डेडिकेटेड होके दे दोगे विद नोट्स, आपको कभी दिक्कत नहीं आएगी। दिक्कत तब तक आती है जब तक हम डरते हैं और उसके लिए प्रयास नहीं करते। आप में से कितने लोगों ने आज तक इन सारे मुद्दों को अच्छे से समझ के नोट डाउन किया है, बता दो मुझे एक बार, थम्स अप दे दो अगर किया है तो। और कितने लोग 5 बार पढ़ने के बाद भी इन इन मुद्दों से डरते रहते हैं? तो डरने से तो काम नहीं ना होगा, है ना, ध्यान रखिएगा। थम्स अप कोई नहीं देगा। इतना इंटरेक्टिव सेशन रखती हूं मैं, मतलब आपको कभी फील होता है कि मैं ऑनलाइन पढ़ा रही हूँ? मैं फील होने नहीं देती, मैं मतलब अपना पूरा प्रयास करती हूँ कि आपको महसूस हो कि आपके सामने पढ़ा रही हूँ, लेकिन आप इंटरेक्शन ही नहीं करते, बताओगे ही नहीं। कितने लोगों ने नोट डाउन किया है ये अवधारणाएं, कितने लोगों ने समझ के नोट्स बनाए हैं, इनके बढ़िया एग्जाम्पल के साथ नोट्स बनाए हैं। बहुत बढ़िया चंदन, क्या बात है। आरोही, बिल्कुल राहुल, अगर बिल्कुल सही बोल रहे हो कि मैम ये टॉपिक भी बहुत अच्छा है और इजी है। मैं ये बोल रही हूँ कि ज्यादातर बच्चों को इन टॉपिक्स में कठिनाई महसूस होती है, लेकिन यदि आपने एक बार समझ लिया इन टॉपिक्स को, ये बहुत इजी है, लेकिन तब तक कठिन लगेंगे जब तक आप एक बार समझोगे नहीं, अच्छे से नोट्स वोट्स नहीं बना लोगे इन टॉपिक्स के। बहुत बढ़िया भाई, होशियार बच्चे हैं। अब ये सब कंप्लीट है, क्या बात है, बहुत बढ़िया। अब तीसरा पार्ट हमें, मतलब अगला है जो इकोनॉमिक्स में हमें पढ़ना है भूमि सुधार। यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है भूमि सुधार। अब खाली ये लिख के छोड़ दिया है तो हमें ये पता होना चाहिए ना भूमि सुधार क्यों जरूरी था, भूमि सुधार के घटक कौन कौन से थे, भूमि सुधार का क्या प्रभाव पड़ा, भूमि सुधार के कार्यान्वयन में कौन कौन सी समस्याएं आई, भूमि सुधार कितनी हद तक सफल रहा और क्या कमियां रही भूमि सुधार की, है ना। और साथ ही हालिया जो पहले हैं, जैसे भूमि पट्टे पर देने कानून आया, भूमि अधिग्रहण संबंधित कानून आया, पुनर्वास और पुनर्स्थापन अधिनियम आया। एक बात ध्यान रखना, इकोनॉमी में ट्रेडिशन के साथ साथ आपको करंट को बहुत अच्छे से देखना पड़ेगा। इकोनॉमी में यदि आप थर्टी परसेंट ट्रेडिशनल को पढ़ते हो तो सत्तर परसेंट आपको करंट का रोल है। लेकिन करंट आपको कब समझ में आएगा? जब आपका ट्रेडिशनल कवर होगा। लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इकोनॉमी में करंट का बहुत बड़ा रोल होता है, चाहे वो पीटी हो या मेंस हो। तो जितने भी नए नए एक्ट आते हैं भूमि सुधार से संबंधित, चाहे भूमि पट्टे पर देने संबंधी एक्ट आया, भूमि अधिग्रहण संबंधी एक्ट आया, पुनर्वास और पुनर्स्थापन अधिनियम आया, इन सबको भी आपको इस भूमि सुधार को ध्यान में रख के ही पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, तो चौथा हमारा टॉपिक हो गया भूमि सुधार और उससे संबंधित मुद्दे। अब आते हैं इस वाले मुद्दे पे, अर्थव्यवस्था पर उदारीकरण का प्रभाव। तो आपको पता होना चाहिए भाई उदारीकरण मतलब क्या, उदारीकरण के क्या क्या चरण आए हैं, हमने किस किस तरीके से उदारीकरण को अपनाया। एलपीजी आप मान लो, एलपीजी, अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों पे इसका क्या प्रभाव पड़ा, ये सब देखना पड़ेगा ना हमको। साथ ही औद्योगिक नीति में परिवर्तन और औद्योगिक विकास पर उसके क्या क्या प्रभाव पड़े, इस अर्थ इस उदारी, ये दोनों टॉपिक दिए हैं, अर्थव्यवस्था में उदारीकरण का प्रभाव और साथ ही भारत की औद्योगिक नीति में क्या क्या परिवर्तन हुए इस उदारीकरण के संदर्भ में और औद्योगिक विकास पे उसके क्या क्या प्रभाव पड़े। तो हमें ये पता होना चाहिए उन, मतलब देखो इस पे ज्यादा बस एक सरसरा निगाह हमें डालनी है कि भाई उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले क्या औद्योगिक नीति थी, इक्यानवे के बाद औद्योगिक नीति कैसी आई, औद्योगिक विकास के चरण कैसे कैसे आगे बढ़े, वर्तमान में हम किस लेवल पे हैं, हमारी जो जो भी नीतियां हैं, आर्थिक नीतियां, वो किस बात पे केंद्रित है, है ना। और साथ ही आर्थिक सुधारों और आर्थिक परिणामों के बीच क्या संबंध है, यानी जो हमने आर्थिक सुधार अपनाए क्या उन आर्थिक सुधारों के परिणाम जितने बेहतर होने चाहिए थे, जितने समावेशी होने चाहिए थे उतने हैं, है ना, या नहीं है? नहीं है तो क्या सुधार हो सकते हैं? तो हर एंगल से आपको पढ़ना पड़ेगा। औद्योगिक नीतियों की कमजोरियां और विफलताएं क्या रही हैं, राष्ट्रीय विनिर्माण नीति बहुत इंपॉर्टेंट है, सीधा क्वेश्चन आता है, सेज वगैरह की व्यवस्था है, मेक इन इंडिया है। तो जित इसके अलावा भी जितनी नई नई योजनाएं हैं उद्योग से संबंधित, औद्योगिक विकास को बढ़ावा देने से संबंधित, प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित, द्वितीय क्षेत्र से संबंधित, तृतीय क्षेत्र से संबंधित, तो सारी योजनाओं के बारे में भी हमें अच्छे से पता होना चाहिए इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, अगला हमारा टॉपिक है आधारभूत संरचना। इतना लिख के छोड़ दिया है, याद रखना अलग अलग से अलग अलग क्वेश्चन बनता है। ऊर्जा, बंदरगाह, हवाई अड्डे, रेलवे, सड़कें, इकट्ठा जोड़ के भी क्वेश्चन आ सकता है। मान लो बंदरगाहों से क्वेश्चन आ गया, भाई सागरमाला प्रोजेक्ट है हमारे तटीय विकास की अवसंरचनात्मक मजबूती के लिए बेसिकली शुरू किया गया, तो सीधा जोड़ के क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ऊर्जा का किसी इकोनॉमी में क्या महत्व हो सकता है, ऊर्जा सुरक्षा का क्या मुद्दा है, तो सीधा जोड़ के पूछा जा सकता है। यानी अवसंरचनात्मक जो विकास है, आधारभूत संरचना जो है, उस पे आपसे इकट्ठा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है और हर एक मुद्दे से अलग-अलग भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसलिए आपके सारे के सारे जो कंसेप्ट हैं वो क्लियर होने चाहिए। ठीक है, इसके साथ ही निवेश मॉडल आपको अलग से पढ़ने पड़ेंगे। यहां से डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है, भाई निवेश की क्या आवश्यकता है, इसके स्रोत क्या है, निवेश मॉडल के प्रकार कौन-कौन से हैं, इसके काफी सारे बोट मॉडल और कई तरीके के मॉडल आप पढ़ोगे इसमें। निवेश के मॉडल क्या-क्या है, भारत ने कौन सा मॉडल अपनाया है, भारत ने किसी एक मॉडल को अपनाया है या अलग-अलग क्षेत्रों में भारत ने अलग-अलग मॉडल्स को अपनाया है, तो हमें पता होना चाहिए ना निवेश के कौन-कौन से मॉडल हैं। घर जैसे सार्वजनिक निवेश मॉडल है, निजी निवेश मॉडल है, सार्वजनिक निजी भागीदारी है यानी ट्रिपल पी है। इसके अलावा भी <clears throat> चार पांच प्रकार के मॉडल्स और पढ़ोगे आप इसमें। ठीक है, फिर विदेशी <clears throat> मॉडल जो निवेश मॉडल है उसमें एफडीआई क्या है, एफआईआई क्या है, क्लस्टर आधारित निवेश मॉडल, भारत द्वारा अनुसरण किए जाने वाले, भाई भारत किन निवेश मॉडल का पालन करता है, यानी निवेश मॉडल में आपको इन सब के बारे में पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, अब अगला मुद्दा आ जाता है हमारा कृषि का। देखो अब एक बार फिर से सुन लो एक मिनट में, हमने जो यहां से देखा ना, पहला टॉपिक डिटेल से, दूसरा टॉपिक है हमारा समावेशी विकास और इससे उत्पन्न होने वाले मुद्दे, सरकारी बजट, भूमि सुधार, उदारीकरण और उसके औद्योगिक विकास पर प्रभाव, आधारभूत अवसंरचना और निवेश मॉडल।
ये आपका 50 परसेंट है इकोनॉमी में। इसलिए जब मैंने मार्क्स को डिवाइड किया था ना, तो इकोनॉमी और कृषि और खाद्य सुरक्षा मुद्दे को अलग अलग रखा था। 50 नंबर के आसपास का आपका इस पार्ट से आता है और 50 नंबर का आपका कृषि और उससे संबंधित मुद्दों से आता है। तो आप समझ लो एग्रीकल्चर कितना ज्यादा महत्वपूर्ण है, और वो ऐसे ही महत्वपूर्ण नहीं है भाई। भारत एक कृषि प्रधान देश है, कृषकों की अलग अलग समस्याएं हैं, है ना। तो ऐसे में कृषि, आप जब आईएएस बन के जाओगे, डीएम बन के जाओगे, तो आप क्या करोगे, आप कैसी कैसी योजनाएं कृषकों के संदर्भ में नीति निर्माण में और उनका क्रियान्वयन कैसे बेहतर कर पाओगे, तो एक यहां से ही शुरुआत हो जाती है। यानी कृषि को एक काफी बड़ा वेटेज दिया गया है इकोनॉमी में। अब हम कृषि में क्या क्या पढ़ेंगे, तो सबसे पहला कृषि में दिया हुआ है ये देश के विभिन्न भागों में प्रमुख फसलों का फसल पैटर्न, क्रॉप पैटर्न दिया गया है। फसल पैटर्न क्या होता है, फसल पैटर्न आपको पता होना चाहिए। फसल पैटर्न का इंपॉर्टेंस क्या है, इसके प्रकार कितने हैं, फसल प्रतिरूप भिन्न होने के कारण क्या है, फसल पैटर्न को प्रभावित करने वाले क्या क्या कारक हैं, फसल पैटर्न में उभरती हुई नई प्रवृत्तियां क्या हैं, और क्रॉपिंग पैटर्न में वर्तमान रुझानों के दीर्घकालिक प्रभाव क्या है। यानी फसल पैटर्न के ऊपर आपकी पूरी थॉट प्रोसेस निर्मित होनी चाहिए। जैसे आप देखोगे वर्तमान में क्रॉप पैटर्न में बड़े स्तर पे बदलाव है। वो क्षेत्र जहां पे सिंचाई की सुविधा नहीं है वहां पे आप धान की पैदावार कर रहे हो। पंजाब हरियाणा का एग्जाम्पल ले लो भाई, धान मूलतः ऐसे राज्यों की फसल है जहां पे सिंचाई की सुविधाएं हैं, वर्षा पर्याप्त मात्रा में है बेसिकली। अब हमने सिंचाई की सुविधाएं तो यहाँ पे भी हमने ट्यूबवेल बना दिए, भूमिगत जल का इतना दोहन कर रहे हैं, इतना दोहन कर रहे हैं कि इस क्रॉप पैटर्न में परिवर्तन के परिणाम स्वरूप पारिस्थितिकी पे प्रभाव नकारात्मक पड़ने लगा है, लोगों के स्वास्थ्य पे नकारात्मक प्रभाव पड़ने लगा है। आपको पश्चिमी यूपी और हरियाणा में ऐसे केसेस या ऐसे रिपोर्ट्स देखने को मिलेंगे कि भूमिगत जल का दोहन भी हुआ और भूमि में आर्सेनिक और पता नहीं कौन कौन सी धातुएं मिल गई, जिससे कैंसर से लेके पैरालिसिस अटैक्स ये सब लोगों में देखने को मिल रहा है, है ना। तो इस क्रॉप पैटर्न के क्या क्या, जो क्रॉप पैटर्न बदला, इसके क्या क्या भौगोलिक नुकसान हो सकते हैं, क्या क्या पर्यावरणीय नुकसान हो सकते हैं, उन सब को भी आपको डिटेल से पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो फसल प्रतिरूप पहला टॉपिक है आप लोगों का। इसके अलावा क्या बोल रहे हो मनोज? आज से पहले अर्थव्यवस्था में गिने चुने टॉपिक पढ़े, आज समझ में आया कि इकोनॉमिक्स पढ़ी हो, ठीक है। नहीं इतना डिटेल में तो देखो बेटा जाना पड़ेगा आपको, इस बात को ध्यान रखना यदि आईएएस बनना है तो, क्योंकि इकोनॉमिक्स एक बहुत बड़ा पोर्शन है। यदि आप बिल्कुल डिटेल में जाके नहीं पढ़ोगे, हर विषय को दूसरे विषय से जोड़ के नहीं पढ़ोगे, मान लो आपने फसल पैटर्न पढ़ लिया, भाई आपने पढ़ा ही नहीं फसल पैटर्न जो गड़बड़ हो रहा है उसका क्या जलवायुवीय नुकसान है, मतलब पर्यावरणीय नुकसान है, क्या मनुष्य की हेल्थ पे नुकसान है, क्या दूसरी फसलों के ऊपर उसका नुकसान है, जब तक काम कैसे चलेगा। यानी इकोनॉमी को आपको एनवायरमेंट से जोड़ना पड़ेगा, वर्तमान की जरूरत है इकोनॉमी को एनवायरमेंट से जोड़ना। हमारा टॉपिक है अलग से सतत विकास, अगर इकोनॉमी और एनवायरमेंट आपस में रिलेट नहीं होंगे तो सतत विकास बेवकूफ थोड़ी ना UPSC सतत विकास दे देगा आपको, ठीक है, ध्यान रखना। तो कृषि का पहला टॉपिक है फसल पैटर्न, दूसरा टॉपिक है सिंचाई प्रणाली। यहां से ना सीधा मेंस में क्वेश्चन बनता है, सीधा क्वेश्चन बनता है UPSC में सिंचाई प्रणाली के ऊपर। तो आपको पता होना चाहिए क्या क्या भाई सिंचाई के कौन कौन से तरीके हैं, इसके स्रोत कौन कौन से हैं, किस राज्य में किस स्रोत को अपनाया जाता है, सिंचाई प्रणाली का चयन कैसे करें हम, भाई भूगोल को या फिर आ, आ, हम कह सकते हैं कि संसाधनों को देख के हम सिंचाई प्रणाली का चयन करेंगे। साथ ही सिंचाई से जुड़ी हुई समस्याएं क्या हैं, पंचवर्षीय योजनाओं के तहत सिंचाई की प्रगति क्या क्या प्रयास किए गए हैं, सिंचाई के पर्यावरणीय प्रभाव क्या हैं। आप देखोगे मैंने अभी जो एग्जाम्पल दिया, भूमिगत जल का इतना दोहन कर दिया कि उसके प्रभाव आपको बहुत नेगेटिव दिखेंगे, बहुत दीर्घकालिक दिखेंगे। इतना आसान नहीं होगा इन प्रभावों को समाप्त करना। तो सिंचाई और क्रॉप पैटर्न दोनों को जोड़ना पड़ेगा। भाई क्रॉप पैटर्न में यदि हम ढंग से चलेंगे तभी तो सिंचाई, तभी तो दोहन कम से कम होगा ना, है ना। तो ध्यान रखिएगा हमारी नीतियां कैसी होनी चाहिए। प्रणालीगत सिंचाई सुधारों की जरूरत क्यों है, सुधार क्या क्या होने चाहिए और इनकी जरूरत क्यों है। और राष्ट्रीय जल नीति अलग से क्वेश्चन बन सकता है, राष्ट्रीय जल नीति क्या है और इस राष्ट्रीय जल नीति की आवश्यकता क्या है। तो इतना जब, और सिंचाई, इसके सिंचाई के ना अलग अलग प्रकार हैं, जैसे स्प्रिंकल सिंचाई हो गया, बहुत सारे आपको पांच छह प्रकार दिखेंगे जब आप इकोनॉमिक्स में पढ़ोगे। इसके साथ सिंचाई को हम इंटरनेशनल रिलेशन से कैसे जोड़ेंगे, तो आपको एक छोटा सा देश दिखता होगा इजराइल, उसमें दिखता होगा जल संसाधन है ही नहीं, लेकिन फिर भी खेती हो रही है, यानी तकनीक का प्रयोग किया गया कृषि उत्पादन में।
तो हम उस तकनीक को कैसे ले सकते हैं, है ना, हम उसके लिए क्या क्या समझौते कर रहे हैं, हम उसको कैसे अपना सकते हैं। तो अंतर्विषयक दृष्टिकोण के तहत आपको ये सब जोड़ के पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो कृषि का पहला मुद्दा है क्रॉप पैटर्न, अलग से क्वेश्चन बनता है। सिंचाई प्रणाली क्या है, क्या कमियां हैं, क्या सुधार की जरूरत है, है ना, ये क्या समस्याएं हैं, क्या क्या प्रगति हुई है, तो ये सारी राष्ट्रीय जल नीति, ये सब आपको जोड़ के पढ़ना पड़ेगा। अब अगला मुद्दा है कृषि से संबंधित कृषि उपज और मुद्दे संबंधित बाधाओं का परिवहन और विपणन। ये जो विपणन आपको दिख रहा है ना, ये बहुत बड़ा मुद्दा है कृषि के सामने, बहुत बड़ा मुद्दा है ये। विपणन व्यवस्था, मार्केटिंग ही नहीं बढ़िया है। सैकड़ों टन जो फल हैं, सब्जियां हैं, वो ऐसे ही खराब हो जाती है विपणन की कमी के कारण। ना केवल फल और सब्जियां, आपने देखा होगा भाई इतने सौ टन गेहूं खराब हो गए, धान खराब हो गए, तो ये सब कैसे सुधरेगा? समस्या है ना, तो उसके ऊपर अलग से क्वेश्चन बनता है। तो आपको पता होना चाहिए कृषि विपणन की प्रोसेस क्या है, विपणन के चैनल कौन कौन से हैं भारत में और लागत कितनी आती है, एफसीआई की क्या भूमिका है, एफसीआई आप पढ़ते हैं, ठीक है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, इसकी क्या भूमिका है, विनियम विनियमित बाजार क्या होते हैं, भंडारण। अब ये भंडारण छोटा सा दिख रहा है आपको, लेकिन हमें ये पता होना चाहिए कि भंडारण की वर्तमान व्यवस्था क्या है, इस वर्तमान व्यवस्था की कमियां क्या हैं, इन कमियों में सुधार कैसे हो सकते हैं और सुधार करने के लिए क्या क्या नया हम आ, क्या नई तकनीक हम अपना सकते हैं। तो भंडारण एक अलग मुद्दा है, भंडारण पे एक अलग से क्वेश्चन बन सकता है विपणन से जोड़ के। इसके साथ ही सहकारी विपणन क्या है, वर्तमान कृषि विपणन की क्या क्या कमियां हैं, और एपीएमसी एक्ट, एपीएमसी एक्ट ये आपको अलग से पढ़ना पड़ेगा। एपीएमसी एक्ट क्या है, नए इसमें बेसिकली दो तीन बार संशोधन हुए हैं, तो जो आपको पुराने से नए को रिलेट करके पढ़ना पड़ेगा। राष्ट्रीय कृषि बाजार, ये सब नई चीजें हैं। <clears throat> जैसे नैम आया, राष्ट्रीय कृषि नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट क्या है, इसकी अवधारणा, ये कैसे बेहतर कर पाएगा, क्या क्या चुनौतियां हैं इसकी। किसान उत्पादक संगठन आपको पढ़ने पड़ेंगे, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग आपको पढ़नी पड़ेगी, भाई कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग क्या है, क्या चुनौतियां हैं, <clears throat> क्या सुझाव हो सकते हैं, कृषि जिंसों में वायदा कारोबार क्या है, तो ये सब कंसेप्ट क्लियर होंगे तब जाके आपका ये वाला मुद्दा जो है ना, आपको बस एक लाइन दिख रही है कृषि उपज और मुद्दे, तो भाई कौन कौन से मुद्दे, विपणन के मुद्दे, भंडारण के मुद्दे, नई नई योजनाएं जो आ रही हैं, चाहे वो वायदा बाजार है, चाहे वो एपीएमसी एक्ट की चुनौतियां हैं, चाहे वो नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है, भंडारण है, तब ना आपको सारी बातें कवर होंगी। इसके साथ ही परिवहन और विपणन से संबंधित मुद्दे याद रखिएगा, विपणन एक बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है कृषि का, यहां से सीधा क्वेश्चन बनता है क्योंकि विपणन एक बहुत बड़ी समस्या है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको डिटेल से पढ़ना है। फिर अगला है किसानों की सहायता में ई प्रौद्योगिकी और प्रौद्योगिकी मिशन, यानी किसानों की सहायता में प्रौद्योगिकी कैसे प्रयोग हो सकती है, यानी इकोनॉमी में किसको जोड़ दिया, साइंस एंड टेक को जोड़ के पढ़ना ही अलग से टॉपिक दिया है। <clears throat> तो इसलिए जो आप अलग अलग सोचते हो हम तो अलग अलग पढ़ेंगे तो पॉसिबल ही नहीं है, जोड़ के पढ़ना पड़ेगा। कृषि में तकनीक की क्या भूमिका है, कौन कौन से प्रयास किए गए हैं तकनीक के माध्यम से किसानों के जीवन को आसान बनाने के लिए, तो ये सारे मुद्दे आपको पढ़ने पड़ेंगे। इसके साथ कृषि खत्म नहीं हुआ है अभी। कृषि में आपने देखा फसल पैटर्न, आपने देखा सिंचाई और भंडारण, आपने देखा विपणन और परिवहन संबंधी मुद्दे, और साथ ही प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कृषि सब्सिडी। ये बहुत डिबेटेबल मुद्दा रहता है, बहुत डिबेट होती है इस पे कि भाई हम कृषि सब्सिडी दे कि नहीं दे। साथ ही एमएसपी से संबंधित मुद्दे, सरकार अलग अलग नीतियां लेके आती है एमएसपी से संबंधित कि भाई हम ये सुधार कर लेंगे एमएसपी में, हम ये सुधार कर लेंगे, लेकिन सुधार कुछ होते नहीं है। ये सारी चीजें हमको देखनी पड़ेगी, तो एमएसपी से संबंधित सारे मुद्दे हमें देखने पड़ेंगे। अब कृषि मूल्य निर्धारण नीति क्या है, सब्सिडी के लिए क्या क्या तर्क है कि भाई सब्सिडी दी जानी चाहिए, सब्सिडी के कितने प्रकार होते हैं पता होना चाहिए ना, कितने प्रकार की सब्सिडी होती है, सब्सिडी की प्रभावशीलता कितनी है, विस्तार कैसे करें और समस्याएं क्या है, यानी क्या केवल सब्सिडी देने से किसानों की समस्याओं का समाधान हो सकता है या फिर बैंकों पे अतिरिक्त बोझ पड़ेगा। तो ये सारे मुद्दे बहुत डिबेट में रहते हैं, आपने पढ़ा भी होगा। जैसे ही सरकार कृषि सब्सिडी इत्यादि देने की बात करती है तो बहुत सारे वर्ग उठ खड़े होते हैं कि ये तो किसानों को अपाहिज करने जैसा है, क्यों दे सब्सिडी। तो आपको हर एक के पीछे के तर्क पता होने चाहिए, क्यों देनी चाहिए, नहीं देने के क्या क्या आलोचक आलोचनाएं करते हैं और फाइनल कंक्लूजन क्या हो। तो ये सारी बातें विश्व व्यापार संगठन आपको पढ़ना पड़ेगा। ये विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यूटीओ आपको इंटरनेशनल रिलेशंस में भी पढ़ना है एज अ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, मतलब अंतर्राष्ट्रीय संगठन के तौर पे आपको पढ़ना है आईआर में भी। साथ ही डब्ल्यूटीओ से जुड़े हुए जो मुद्दे हैं वो आपको इकोनॉमी में भी पढ़ने पड़ेंगे, क्योंकि कृषि संबंधित बहुत सारे मुद्दे हैं विकसित और विकासशील देशों के बीच में, वो सारे मुद्दे आपको पढ़ने पड़ेंगे यहाँ पे। इसके साथ ही क्योंकि सब्सिडी से जुड़े हुए मुद्दे हैं वो, ठीक है। इसके साथ सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस, पीडीएस भी आप कृषि के अंतर्गत ही लो। कार्य प्रणाली, सीमाएं और सुधार, यानी पीडीएस का उद्देश्य क्या है भाई, हम काहे फ्री बांट रहे हैं, है ना, उद्देश्य पता होना चाहिए। जो काम, जो उचित मूल्य की दुकानें हैं, एफसीआई है, राशन कार्ड है, आधार लिंकिंग है, इन सब का पता होना चाहिए क्या क्या समस्याएं हैं। आपने देखा होगा बहुत सारे गांव देहात में जो कैपेबल हैं वो लोग भी कार्ड बनवा लेते हैं, वो लोग भी धान भी मतलब गेहूं भी ढो रहे हैं, मिट्टी का तेल भी मिलता था पहले तो, है ना, और चावल भी, सब कुछ ढो रहे हैं। जबकि हक किसका है, उद्देश्य क्या है पीडीएस का, कोई भूखा ना रहे। तो इस तरीके की योजनाओं में जो ये अनियमितताएं हैं, कमियां हैं, इनका क्या प्रभाव हो सकता है, इनको दूर कैसे किया जा सकता है, उसके लिए क्या क्या प्रयास हैं, चाहे आधार लिंकिंग है, चाहे दुकानों की निगरानी और उसके लिए व्यवस्थाएं हैं, पीडीएस से जुड़ी हुई कमियां क्या हैं, यानी समस्याएं क्या हैं, पीडीएस की कार्यप्रणाली में सुधार की जरूरत क्यों है, और पीडीएस से जुड़ी खामियों और कमियों में क्या क्या उपाय हो सकते हैं, यानी सुधार की जरूरत क्यों और ये सुधार करने के लिए क्या क्या उपाय हो सकते हैं, साथ ही सरकार द्वारा क्या क्या कदम उठाए गए हैं पीडीएस की प्रणाली में सुधार करने के लिए। तो पीडीएस आपको अलग से पढ़ना है। जब आप पीडीएस पढ़ोगे ना, इसी पीडीएस में जितनी नई नई स्कीम आती हैं पीडीएस में सुधार करने के लिए, चाहे वो आधार लिंकिंग प्रोजेक्ट है, चाहे अभी एक नई योजना सरकार लेके आई है जिसमें कोई भी व्यक्ति भाई प्रवासी, भाई एक राज्य से दूसरे राज्य में जो मजदूर वगैरह काम करते हैं तो वो कहीं पे भी अनाज ले सकते हैं। तो ये सारे अपडेट्स आपको होने चाहिए। इसके साथ ही अगला मुद्दा है बफर स्टॉक और खाद्य सुरक्षा का मुद्दा, यानी बफर स्टॉक के उद्देश्य क्या है, मानदंड क्या है, सरकारी खरीद और वितरण का प्रभाव क्या होता है, खाद्य सुरक्षा की क्या जरूरत है, एनएफएसएम और अन्य खाद्य सुरक्षा, मतलब आप देख सकते हो जो जो भी सरकारी पहले हैं खाद्य सुरक्षा की। समझ में आया? अब जाके आपका इकोनॉमिक्स कंप्लीट हुआ है। इतने डिटेल से SYLLABUS पढ़ा था, क्यों नहीं पढ़ा था? कई बच्चों को मतलब कसम खा के आप सोचो अपने मन में, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, क्या आप आप में से कई बच्चे ऐसे होंगे जो आठ आठ महीने तैयारी कर चुक, मतलब हो चुके हैं उनको आठ महीने, किसी को छह महीने, किसी को चार महीने, लेकिन उनको SYLLABUS ही नहीं पता है। तो क्या ये एक सही रणनीति है, क्या ये एक सही स्ट्रेटेजी है, अपने आप से पूछना, ठीक है, ध्यान रखना। अब एक बार देख लेते हैं हम इकोनॉमी फटाफट, क्योंकि मेरा उद्देश्य क्या है, क्लास में आपके दिमाग में बैठ जाए। भारतीय अर्थव्यवस्था योजना से संबंधित मुद्दे, संसाधन वृद्धि, विकास, रोजगार, इसके साथ हमने देखा समावेशी विकास मुद्दे, सरकारी बजट, भूमि सुधार, उदारीकरण, उसका प्रभाव, आधारभूत संरचना, निवेश मॉडल, कृषि, यानी 50-50 रेशियो है। कृषि में हम फसल पैटर्न, सिंचाई और भंडारण, विपणन और परिवहन, और साथ ही कृषि सब्सिडी और उससे जुड़े हुए मुद्दे, पीडीएस वगैरह, उसकी सीमाएं, सुधार कार्य प्रणाली, बफर स्टॉक और खाद्य सुरक्षा के मुद्दे। इतना पढ़ेंगे तब जाके हम मेंस में लगभग 100 से 110 नंबर का पूरा रेशियो है इकोनॉमी का, उसको कंप्लीट कर पाएंगे। और पीटी में बहुत बड़ा रोल है इकोनॉमी का, जिसमें आपको बेसिक को कवर करना पड़ेगा बहुत अच्छे से, और बेसिक के साथ लगभग एक साल का करंट आपको एड ऑन करना पड़ेगा, तब जाके कवर होगा। आपके एक दो क्वेश्चन ले लेती हूँ फिर आगे बढ़ूंगी, ठीक है। थोड़ा गैप ले ले, आज आज अतुल सर की क्लास नहीं है तो इसलिए आज हम इस मौके का फायदा उठाएंगे। आज मैं इसीलिए आज मैंने क्लास ले ली क्योंकि दो घंटे हैं अपने पास, एक घंटा खत्म हो चुका है, अभी सेकंड बात पे आते। क्या बोल रहे हो मिशन मैम, प्लीज बताइए UPSC बैच टू हिंदी वाला यूपी पीसीएस के लिए ठीक रहेगा? देखो ध्यान रखना, एक बात समझ के चलो, यूपी पीसीएस UPSC से वर्तमान में अलग नहीं है। आपको सारी अवधारणाएं उसी लेवल से समझनी पड़ेंगी। यदि आपको कोई ये बोल रहा है कि आपको यूपी पीसीएस में UPSC से कम पढ़ना है तो वो बेवकूफ बना रहा है। उसके लिए मेरी बात पे मत भरोसा करो, उसके लिए आप यूपी पीसीएस के पिछले सालों के क्वेश्चन पेपर उठा के देख लो। जब आप क्वेश्चन देखोगे ना तो आपको लेवल समझ में आ जाएगा कि यूपी पीसीएस अब कहीं पे भी UPSC से डिफरेंट नहीं है। कंपटीशन बढ़ चुका है यूपी पीसीएस में, जबरदस्त कंपटीशन रहता है। तो यदि आपकी तैयारी एक लेवल के साथ होगी तो आपके सिलेक्शन होने की संभावनाएं ज्यादा होंगी, और यदि आप अच्छे से देना चाहते हैं तो आप एक बार प्रिपरेशन कर सकते हैं बिल्कुल। हाँ, यूपी पीसीएस में कुछ बातें अलग होती हैं जो UPSC में नहीं होती, लेकिन वो ऐसी होती हैं कि उसको फिर आप अलग से पंद्रह बीस दिन दे के भी कवर कर सकते हो। जैसे यूपी का इतिहास, यूपी का भूगोल, आ, उसके लिए कुछ सिलेक्टेड नोट्स आ जाते हैं, एक हिंदी का पेपर वहां पे अलग होता है, तो बिल्कुल फ्रूटफुल होगा आपके कंसेप्ट्स के लिए, ठीक है। हाँ भाई बहनों, कोई क्वेश्चन? क्या बोल रहे हो धीरेन्द्र? तबीयत, हाँ यार तबीयत थोड़ी नासाज है मेरी, थोड़ा थ्रोट प्रॉब्लम है, बड़ा दर्द हो रहा था। जब मैं सुबह उठी मैं बोलने की कंडीशन में थी, फिर मैंने गरम गरम पानी पिया अदरक डाल के, अदरक और शहद डाल के, तो थोड़ा मैं बोलने की पोजीशन में आई, तो मैंने सोचा पढ़ा लेती हूँ, है ना।
चले आगे, चलो अब हमें ये देखना है इकोनॉमिक्स के लिए क्या क्या पढ़ने हैं। तो सबसे पहले तो आप लोगों को SYLLABUS समझ लिया मेरे साथ। SYLLABUS के बाद आपको देखना है, यहाँ पे लिखा नहीं है क्या भाई, पीवाईक्यूज। ये मैं हमेशा ये दो पहला मतलब होता है ना कि हम प्राथमिकता तय करते हैं, सबसे पहले क्या करें, तो सबसे पहले SYLLABUS प्लस पीवाईक्यूज। पीवाईक्यूज आप पीटी के भी देखोगे और मेंस पढ़ रहे हो तो मेंस के भी देखोगे, उससे ना आपको एक समझ आ जाती है कि हाँ भाई हमें इस तरीके से पढ़ना है। इसके साथ ही आपको बेसिकली रमेश सिंह की बुक आप पढ़ लीजिए, StudyIQ IAS Hindi पे अतुल सर रमेश सिंह बहुत ही अच्छे से पढ़ा रहे हैं, बहुत ही अच्छे से, आप एक बार सुन के देखना आपको सब कुछ समझ में आएगा। इसके साथ ही StudyIQ के जो क्लास नोट्स होंगे वो इनफ होंगे आपको पीटी और मेंस के लिए। इसके साथ आपको क्या करना है, एक साल की जो महत्वपूर्ण करंट है, ठीक है, एक साल का जो भी महत्वपूर्ण करंट है वो आपको बहुत अच्छे से देखना है। उस करंट में आप कोई भी मैगजीन उठा सकते हैं, StudyIQ भी आपको पूरा करंट प्रोवाइड कराएगा, ध्यान रखिएगा। इसके साथ बजट इकोनॉमिक सर्वे देखना ही देखना है। इंडिया ईयर बुक पूरी नहीं पढ़नी है भाई, कभी ये सोचो आज ही ले आएंगे इंडिया, इतनी मोटी है इंडिया ईयर बुक, सोचोगे आज ही पलट देंगे एकदम, आज ही आईएएस बन के मानेंगे, <laughs> ऐसा पॉसिबल नहीं है। इंडिया ईयर बुक के कुछ सिलेक्टेड, जैसे मान लो आपको कुछ टॉपिक में दिक्कत आ रही है समझने में, तो वो एक बेस का काम हो सकता है, हालांकि कोई जरूरत भी नहीं है क्योंकि बाकी मटेरियल है आपके पास। इसके साथ पिछले सालों के क्वेश्चन का विश्लेषण बहुत ज्यादा जरूरी है और एनसीईआरटी सबसे पहले पढ़ लेना ग्यारहवीं की, मतलब SYLLABUS और पीवाईक्यू के बाद एनसीईआरटी पढ़ना, एनसीईआरटी के बाद आप रमेश सिंह पढ़ सकते हो, क्लास कर सकते हो StudyIQ IAS Hindi पे, और इस तरीके से आपका पूरा का पूरा इकोनॉमिक्स कवर होगा। और जब आप नोट्स बना रहे हो तो डायग्राम, चार्ट, फैक्ट्स, इन सब के थ्रू नोट्स भी बना सकते हो, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे एक बात मैं आपको बता दूं कि जो 11 मार्च से बैच शुरू हो रहा है उसमें एक सिस्टमेटिक तरीके से चीजें होंगी, जैसे आपका पॉलिटी है, फिर इकोनॉमी है, मतलब पूरा एक टाइम फ्रेम में सब कुछ कवर होगा, ध्यान रखना, बहुत ही शानदार तरीके से। तो 11 मार्च से जो बैच है, अभी होली डिस्काउंट भी चल रहा है, यदि आपको लेना है तो आप वहां जुड़ सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक होगा, वहां से जाके भी कोर्स परचेज कर सकते हैं। लेकिन हाँ, कोर्स परचेज करने से पहले ध्यान रखना एलडी लाइव कोड का प्रयोग जरूर करना है, L D L I V E, ठीक है, एल डी लाइव। अब बात कर लेते हैं सेकंड, जो मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगी। सेकंड पार्ट है थर्ड पेपर का, जिसे बोलते हैं आंतरिक सुरक्षा यानी इंटरनल सिक्योरिटी। अब इंटरनल सिक्योरिटी का पहला टॉपिक है विकास यानी डेवलपमेंट और अतिवाद के प्रसार के बीच में क्या संबंध है।
यानी जिन जिन क्षेत्रों में कम विकास हुआ वहां पे जो आपको अतिवाद दिख रहा है, वहां पे वामपंथ दिख रहा है, चाहे आप नक्सलवाद का एग्जाम्पल ले या नॉर्थ ईस्ट में आपको उग्रवाद दिखा है ना, तो विकास के बीच में और अतिवाद के बीच में क्या संबंध है, क्या कोरिलेशन है, ध्यान रखिएगा। एक तो हमें इसके अंतर्गत क्या क्या देखना पड़ेगा कि भाई अतिवाद क्या होता है, इसके प्रसार के लिए क्या क्या जिम्मेदार कारक है, <coughs> सॉरी गाइज, ठीक है, अतिवाद के प्रसार के लिए क्या क्या जिम्मेदार कारक है, अंडर डेवलपमेंट यानी अल्प विकास के कारण उग्रवाद के प्रसार को कम करने के लिए राज्य क्या कदम उठा सकते हैं, नक्सलवाद को आपको डिटेल से पढ़ना पड़ेगा। भाई अल्प विकास के क्या कारण है, उग्रवाद बढ़ने के क्या कारण है, दोनों के बीच में क्या संबंध है, सरकारें क्या क्या कर रही हैं खत्म करने के लिए, क्या क्या सफलताएं मिली हैं। नक्सलवाद आपको डिटेल से पढ़ना पड़ेगा कि भाई नक्सलवाद क्या है, कब शुरुआत हुई, क्या इसके कारण है, क्या इसके प्रभाव हैं इंटरनल सिक्योरिटी के ऊपर यानी आंतरिक सुरक्षा के ऊपर। नक्सलवाद को बढ़ने में आंतरिक तत्वों के साथ साथ बाह्य तत्वों का क्या क्या रोल है, है ना। बहुत सारे देशों की अप्रत्यक्ष भूमिका रहती है नक्सलवाद को सपोर्ट करने में, ताकि भारत अपनी आंतरिक चुनौतियों में ही उलझा रहे। तो इन सारे मुद्दों को हमें पढ़ना पड़ेगा। नक्सलवाद को खत्म करने के लिए या इसकी समाप्ति करने के लिए सरकार ने क्या क्या प्रयास किए हैं, अलग अलग राज्य सरकारों ने क्या क्या प्रयास किए हैं, उन प्रयासों को कितनी सफलता मिली है, तो पूरा करंट से एड ऑन करते हुए हमें ये मुद्दा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, ध्यान रखना। अब अगला मुद्दा है आंतरिक सुरक्षा यानी इंटरनल सिक्योरिटी के लिए चुनौतियां पैदा करने में बाह्य, ध्यान रखना यहां दो टर्म है, बाह्य राज्य और गैर राज्य अभिनेताओं, अभिनेता हीरो मत समझ लेना, इसको इंग्लिश में बोलते हैं state actors and non state actors, यानी आंतरिक सुरक्षा के समक्ष चुनौतियां उत्पन्न करने में स्टेट एक्टर्स की क्या भूमिका है, नॉन स्टेट एक्टर्स की क्या भूमिका है। तो आपको ये पता होना चाहिए भाई स्टेट एक्टर्स क्या होते हैं। स्टेट एक्टर्स का मतलब होता है कि जहां पे संसाधन भी हो परेशान करने के लिए और एक संप्रभुता भी हो, जैसे आप कोई देश मान सकते हो, इसमें सेना आ सकती है किसी देश की, ब्यूरोक्रेसी आ सकती है किसी देश की, है ना, जिसके पीछे राज्य का आधार हो। और नॉन स्टेट एक्टर्स में आ जाएंगे कि ऐसे ऐसी संस्थाएं जिनके पास संसाधन है लेकिन संप्रभुता नहीं है राज्य की तरह, जिसमें आप एनजीओज आएंगे, जिसमें आतंकवादी संगठन आएंगे, है ना, जिसमें उग्रवादी या कट्टरपंथी विचारधाराओं के जो संगठन है वो सब आ जाएंगे। तो किसी भी देश की, और यहाँ पे हम भारत के संदर्भ में पढ़ रहे हैं, यानी भारत की आंतरिक सुरक्षा को प्रभावित करने में स्टेट एक्टर्स की क्या भूमिका है, नॉन स्टेट एक्टर्स की क्या भूमिका है, इसको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। जैसे नॉन स्टेट, स्टेट एक्टर्स से धमकी, जैसे जम्मू कश्मीर का अलगाववाद में इनकी भूमिका, वामपंथी उग्रवाद में इनकी भूमिका, उत्तर पूर्वी विद्रोहों में इनकी भूमिका, भीतरी इलाकों और सीमावर्ती क्षेत्रों में आतंकवाद, दक्षिणपंथी आंदोलनों में इनकी भूमिका, तो ये सारा हमें अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। इसी में हमें आतंकवाद का प्रसार, भाई आतंकवाद क्या है, उसका, उसके क्या कारण है, उसका प्रसार कैसे हो रहा है, उसके प्रसार में स्टेट एक्टर्स और नॉन स्टेट एक्टर्स की कैसे भूमिका है, इसको डिटेल से पढ़ना पड़ेगा। और राज्य प्रायोजित आतंकवाद क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा ना आतंकवाद राज्य प्रायोजित मतलब पाकिस्तान ओरिएंटेड, आप देख सकते हो कि भाई भारत में आतंकवाद का जो प्रचार प्रसार है उसके पीछे राज्य प्रायोजित आतंकवाद यानी पाक प्रायोजित आतंकवाद का एक काफी बड़ा हाथ देखने को मिला, उसके काफी सबूत समय समय पे हम पाकिस्तान को भी देते रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय विश्व को भी देते रहे हैं, है ना। तो ध्यान रखिएगा, तो इसको डिटेल से पढ़ना पड़ेगा। सेकंड पार्ट यानी इंटरनल सिक्योरिटी में विकास और अतिवाद के बीच क्या संबंध है, क्या कारण है, क्या दोनों के बीच संबंध और क्या क्या कदम उठाए जा सकते हैं, नक्सलवाद पूरा पढ़ना पड़ेगा। यहां से दो से तीन बार क्वेश्चन पूछा गया है इंटरनल सिक्योरिटी में। साथ ही स्टेट एक्टर्स और नॉन स्टेट एक्टर्स के क्या क्या कारक हैं, क्या क्या वो काम करते हैं भारत में, भारत की आंतरिक सुरक्षा को चुनौती देने में। इसी के साथ हमें आतंकवाद और राज्य प्रायोजित आतंकवाद भी पढ़ना पड़ेगा। तीसरा जो टॉपिक दिया गया है इंटरनल सिक्योरिटी की चुनौती से निपटने के लिए भारत में जो संस्थागत ढांचा है, इस संस्थागत ढांचे को हमें डिटेल से पढ़ना पड़ेगा। जैसे एनआईए क्या है, नेट ग्रिड क्या है, यूएपीए क्या है। यूएपीए यहां से ना अलग से क्वेश्चन बनता है। एक बार यूएपीए की आ, एक धारा से क्वेश्चन बन गया था। तो जब हम यू जब हम यूएपीए पढ़ेंगे तो इसकी क्या क्या धाराएं हैं, क्या क्या उनके प्रोविजन है, क्या इसकी जरूरत है, क्या इसकी कमियां हैं, क्यों इसको वापस लेने के लिए आंदोलन चलते रहे हैं, चाहे वो नॉर्थ ईस्ट हो चाहे वो जम्मू कश्मीर हो, और क्या क्या सुझाव हो सकते हैं। ठीक है, तो यूएपीए को डिटेल से देखना पड़ेगा। टाडा, पोटा, एनसीटीसी, तो इन सबको भी, यानी जो भी हमारा संस्थागत ढांचा बना हुआ है आंतरिक सुरक्षा से निपटने के लिए, उस पूरे के पूरे संस्थागत ढांचे को भी हमें पढ़ना पड़ेगा। अलग अलग जो भी आ, संस्थाएं बनी हैं वो कैसे काम करती हैं, क्या क्या उनके काम करने की कमियां हैं, क्या क्या चुनौतियां हैं, सुधार क्यों जरूरी हैं, क्या क्या सुधार हो सकते हैं, क्या क्या प्रयास किए गए हैं, मतलब इतने सारे डायमेंशन से हमें इनको कवर करना पड़ेगा। बात समझ में आई? चैट कहाँ गई?
अब बात कर लेते हैं, अगला टॉपिक है संचार नेटवर्क के माध्यम से। ये आज की डेट में बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, जो बड़ा संभावना है कि यहां से क्वेश्चन अब धड़ाधड़ बनेंगे। संचार नेटवर्क के माध्यम से आंतरिक सुरक्षा को क्या-क्या चुनौतियां हैं। संचार नेटवर्क मतलब क्या भाई, आंतरिक सुरक्षा चुनौतियों में मीडिया की क्या भूमिका है, सोशल मीडिया की क्या भूमिका है, जो सोशल नेटवर्किंग साइट्स हैं उनकी क्या भूमिका है, सोशल मीडिया के प्रबंधन में क्या चुनौतियां हैं, क्या कदम है जो उठाए जा सकते हैं। आपने देखा होगा अक्सर व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के माध्यम से या अन्य सोशल मीडिया साइट्स के माध्यम से किसी दूसरे देश की घटना को के वीडियो को भारत में प्रसारित कर दिया जाता है कि भाई फलानी जगह पे ये हो गया, बंगला पश्चिम बंगाल में ये हो रहा है, देखो इस धर्म के लोगों के साथ। अक्सर देखा होगा ये बकवासबाजी आप लोगों ने। उससे क्या है ना, उससे धार्मिक आधार पे लामबंदी होगी, जातीय आधार पे लामबंदी होगी, क्षेत्रीय आधार पे लामबंदी होगी। और जब भारत के सामने ये जातीय, धर्म, क्षेत्र, भारत इन्हीं उलझनों में उलझा रहेगा तो हम क्या विश्व के अन्य मुद्दों पे ध्यान केंद्रित कर पाएंगे? ध्यान रखना, कोई भी राष्ट्र कब महान बनता है, कोई भी राष्ट्र कब शक्तिशाली बनता है, जब वो आंतरिक तौर पे चुनौतियां उसके सामने कम हो। तो ऐसे में इन सोशल मीडिया साइट्स के माध्यम से आंतरिक चुनौती को बढ़ाने में काफी शिकायतें आई हैं, है ना, और बेवकूफ टाइप के लोग होते भी हैं, देखो अच्छा ही हो गया, कोई क्रॉस चेक नहीं करते ये वीडियो कहाँ का है, पहले भी देखा था क्या, सीधा प्रसारित करना शुरू कर देते हैं। ऐसे ऐसे आजकल जो है ना ग्रुप बना रखे हैं लोगों ने, किसके आधार पे कि भाई अलग अलग जातियां हैं ना, आप लोगों ने भी देखा होगा, फलानी जाति संरक्षा ग्रुप, फलाना धर्म संरक्षा ग्रुप, और इसमें एक धर्म शामिल नहीं है, सारे के सारे मतलब सब शामिल है इसमें। तो तुरंत प्रसारित होना शुरू हो जाता है बिना क्रॉस चेक किए, क्योंकि बेवकूफ है, पढ़े लिखे हैं नहीं, या थोड़ी बहुत पढ़ाई की है उसका प्रयोग नहीं करते। तो ऐसे में चुनौतियां उत्पन्न होंगी। वो ये नहीं समझते कि राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद के चक्कर में हम राष्ट्र के विखंडन का काम कर रहे हैं, क्योंकि आंतरिक चुनौतियां जितनी ज्यादा बड़ी होंगी किसी भी राष्ट्र के लिए विकास करना उतना ही ज्यादा कठिन हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय पटल पे अपनी पहचान बनाना उतना ही ज्यादा कठिन हो जाएगा। तो ये बहुत बड़ा मुद्दा है आज की डेट में, ध्यान रखना उसके प्रबंधन में क्या क्या चुनौतियां हैं और क्या कदम उठाए जा सकते हैं। अगला मुद्दा हमें पढ़ना पड़ेगा इंटरनल सिक्योरिटी में साइबर सुरक्षा। साइबर सुरक्षा क्या है जी, भारतीय साइबर सुरक्षा के लिए खतरा क्या क्या है, भारत ने क्या क्या कदम उठाए हैं और क्या वो कदम अपने आप में पूर्ण है या हमें और ज्यादा आगे बढ़ के सोचना पड़ेगा। साइबर सुरक्षा पर अंतर्राष्ट्रीय सहयोग का क्या आधार है, साइबर युद्ध क्या होते हैं, साइबर सुरक्षा से जुड़ी हुई शर्तें क्या होती हैं। आज की डेट में साइबर सुरक्षा पूरे विश्व के सामने चुनौती बन चुका है। आपने बहुत सारी घटनाएं सुनी होंगी जब अमेरिका क्लेम करता है कि भाई हमारी साइट्स हैक हुई हैं, जब चाइना क्लेम करता है कि हमारी साइट्स हैक हुई हैं, जब रशिया क्लेम करता है। तो अब आप सोचो ना, सारी चीजें आपस में जुड़ी हुई हैं। यदि हैक के माध्यम से, साइबर युद्ध के माध्यम से पूरी बिजली आ, किसी देश की खत्म कर दी जाए, मतलब समस्या उत्पन्न आ जाए, मेट्रो चल रही है पूरी एक व्यवस्था, मेट्रो ही बंद कर दें, लोग अंदर ही फंस गए, हो सकता है ना। तो ये आंतरिक सुरक्षा के समक्ष एक बहुत बड़ी चुनौती। हम कह रहे हैं पांचवी पीढ़ी के युद्ध, तो पांचवी पीढ़ी के युद्धों में साइबर क्राइम से लड़ने के लिए हमें अपने आप को प्रिपेयर करना पड़ेगा, एडवांस लेवल पे जाके हमें काम करने पड़ेंगे, है ना। तो ध्यान रखना, साइबर सुरक्षा से जुड़ी हुई बेसिक बातें आती हैं इंटरनल सिक्योरिटी में। मनी लॉन्ड्रिंग और इसकी रोकथाम, सीधा क्वेश्चन बनता है इंटरनल सिक्योरिटी में, भाई मनी लॉन्ड्रिंग क्या होती है, इसकी प्रोसेस क्या होती है, इसका प्रभाव क्या पड़ता है, मनी लॉन्ड्रिंग से निपटने में क्या क्या चुनौतियां हैं, ठीक है, क्या क्या कदम उठाए गए हैं और इसके लिए क्या क्या संबंधित शर्तें हैं और क्या किया जाना चाहिए। तो मनी लॉन्ड्रिंग वाला मुद्दा हो गया। इसके साथ ही एक अलग मुद्दा है इंटरनल सिक्योरिटी में, सीमावर्ती क्षेत्रों में सुरक्षा चुनौतियां और उनका प्रबंधन, यानी जो भी सुरक्षा की चुनौतियां हैं वो हमें डिटेल से देखना पड़ेगा। भाई सीमा सुरक्षा के प्रबंधन में क्या चुनौतियां हैं। अब सीमाएं दो तरीके की हैं भारत में, एक तटीय सीमाएं हैं, एक स्थलीय सीमाएं हैं, तो इन दोनों की चुनौतियां भी अलग अलग होंगी। स्थलीय सीमाओं की चुनौतियां अलग होंगी, तटीय सीमाओं की चुनौतियां अलग होंगी, और फिर उसमें भी डिफ्रेंसिएशन है। जैसे पाकिस्तान की सीमा की अलग चुनौतियां होंगी, बांग्लादेश की सीमा की अलग चुनौतियां होंगी, चाइना की सीमा की अलग चुनौतियां होंगी, म्यांमार की सीमा की अलग चुनौतियां होंगी, नेपाल की सीमा की अलग चुनौतियां होंगी। बात समझ में आई? तो इतना आसान नहीं है, हमें बिल्कुल अच्छे से पता होना चाहिए कि भाई क्या क्या सीमा प्रबंधन से जुड़े मुद्दे हैं, तटीय और स्थलीय सीमाओं की क्या क्या चुनौतियां हैं और अलग अलग स्थलीय सीमाओं की क्या क्या चुनौतियां हैं, पड़ोसियों के साथ क्या क्या भूमि सीमा विवाद है हमारे, और सीमा क्षेत्र सुरक्षा प्रबंधन में भारत की क्या स्थिति है, भारत इसके लिए क्या प्रयास कर रहा है, तटीय को बेहतर बनाने के लिए और स्थलीय को बेहतर बनाने के लिए। और हमारा अगला टॉपिक है इंटरनल सिक्योरिटी का, आतंकवाद के साथ संगठित अपराध का संबंध। तो हमें पता होना चाहिए संगठित अपराध यानी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम क्या होते हैं और संगठित अपराध किस तरीके से आतंकवाद के प्रसार में भूमिका निभाते हैं। तो संगठित अपराध के प्रकार क्या हैं, संगठित अपराध को नियंत्रित करने में चुनौतियां क्या क्या आती हैं, भारतीय संदर्भ में हमें देखना पड़ेगा संगठित अपराध और आतंकवाद के बीच की कड़ी क्या है, आतंकवाद के बीच संबंध क्या है। ठीक है, अभी रिवाइज कराऊंगी, टेंशन मत लो। यानी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को आतंकवाद से रिलेट करके डिटेल से पढ़ना है। अगला है विभिन्न सुरक्षा बल और एजेंसियां और उनके जनादेश, जैसे केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल है, अर्धसैनिक बल है, सुरक्षा और खुफिया एजेंसियां हमें जैसे आईबी, रो इत्यादि की क्या भूमिका है। तो इतना हमें सिक्योरिटी में पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, 50 मार्क्स का रेशियो रहता है सिक्योरिटी का।
लगभग 50 नंबर का आपको मेंस में यहाँ से देखने को मिलेगा सीधा सीधा। और याद रखना, हम कई बार इसको इग्नोर करके चलते हैं, हमें लगता है अरे कर लेंगे। अगर आप सामान्य लिखोगे तो आपको 10 में से 2 नंबर आएंगे, 3 नंबर आएंगे, लेकिन यदि आप सिक्योरिटी में एक सिलसिलेवार तरीके से मुद्दों को समझ लेते हो, लिखना सीख लेते हो, करंट से कैसे एड ऑन करना है, हमें ड्राफ्ट कैसे बना, उसमें ड्राफ्ट कैसे बनाने हैं या फैक्ट का कैसे यूज करना है, डायग्राम कैसे बनाने हैं, अगर इनको अच्छे से सीख लेते हो और अच्छे से लिखते हो तो आपको इस 50 में से लगभग 35 नंबर भी आ सकते हैं। 30 मतलब 50 मान लो, 25 से 30 नंबर बहुत आराम से आ जाएंगे। और अगर अच्छे से नहीं करोगे तो मुश्किल से 8-10 नंबर आएंगे, इतना डिफरेंस रहता है। छोटा सा टॉपिक है, SYLLABUS है, ये मैं पढ़ाऊंगी आप लोगों को, ध्यान रखना। तो क्या क्या देखेंगे, विकास और अतिवाद के प्रसार के बीच में क्या संबंध है, आंतरिक सुरक्षा के लिए चुनौतियां, स्टेट एक्टर्स और नॉन स्टेट एक्टर्स की भूमिका, संस्थागत ढांचा क्या है इंटरनल सिक्योरिटी को सुनिश्चित करने के लिए, संचार नेटवर्क के माध्यम से इंटरनल सिक्योरिटी कैसे प्रभावित होती है जिसमें मीडिया, सोशल मीडिया, साइबर सुरक्षा को अलग से पढ़ेंगे, मनी लॉन्ड्रिंग को अलग से पढ़ेंगे, सीमावर्ती क्षेत्रों में सुरक्षा की क्या क्या चुनौतियां हैं उनका प्रबंधन, और आतंकवाद के साथ जो ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है, संगठित अपराध है, वो कैसे जुड़ा हुआ है, और विभिन्न सुरक्षा बल एजेंसियां और उनके जनादेश। पढ़ेंगे कैसे, उसके बाद आपके क्वेश्चंस पे आ रही हूं। इंटरनल सिक्योरिटी के लिए सबसे पहले आप लोगों ने SYLLABUS देख लिया और पीवाईक्यू यानी पिछले सालों के क्वेश्चन का विश्लेषण आपको करना है। इंटरनल सिक्योरिटी में कोई भी सब्जेक्ट जब आप पढ़ रहे हो, एक बार उस सब्जेक्ट को पढ़ने से पहले पिछले साले सालों के क्वेश्चन अच्छे से पलट लिया करो, उससे ना आपको एक आइडिया लग जाएगा क्वेश्चन की प्रकृति कैसी है, कहाँ से ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, करंट का क्या रोल है क्वेश्चन में, ट्रेडिशनल पार्ट का क्या रोल है, तो उससे आपकी एक समझ बनेगी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद मैं आपको पढ़ाऊंगी तो StudyIQ के जो ऐप पे पढ़ाने वाली हूँ, बेसिकली जो बैच 11 मार्च से शुरू हो रहा है। अगर आपको इंटरनल सिक्योरिटी पढ़नी है तो एक बात और बता दूं, खाली मेरी class notes more than enough रहेंगे और कुछ नहीं पढ़ना है आपको। मेरी क्लास प्लस करंट, जैसे मान लो आपको 2024 में देना है तो कुछ नई चीजें एड ऑन हो गई, साइबर सिक्योरिटी के लिए कुछ नया एक्ट हम ले आए, या तो फिर करंट ऐड करना होगा। अदरवाइज सिक्योरिटी में आप आंख बंद करके मेरी क्लास पे डिपेंडेंट रह सकते हैं। साथ ही डायग्राम, चार्ट्स और फैक्ट का कैसे यूज करना है ये भी मैं सिखाऊंगी, ध्यान रखिएगा। तो इंटरनल सिक्योरिटी में इतना ही है। यहाँ तक किसी का कोई डाउट तो पूछ लो, कोई बात है तो पूछ लो। मैं भी थोड़ा सांस ले लेती हूँ, पानी पी लेती हूँ। क्या बोल रहे हो मनोज, पेपर 3 बहुत बड़ा है, कितने दिनों में? दिन दिन पे मत जाओ भाई, दिन पे क्यों जा रहे हो? जब सिलेक्शन लेना है तो दिन पे जाने का मतलब ही नहीं है ना, लग जाओ बस, हो जाएगा कंप्लीट, तरीके से पढ़ो बस।
बहुत बढ़िया बेटा, बढ़िया गुल खिलाओगे, आपस में वार्तालाप चल रही है, नाम ले लेके हैं। चाय पी ली, खाना खा लिया, पढ़ भी लो अब, मतलब गजब करते हो भाई। तीसरा पार्ट है जैव विविधता और पर्यावरण। इस जैव विविधता और पर्यावरण में पहला टॉपिक दिया है संरक्षण। इसमें हमें देखना पड़ेगा, जैसे जैव विविधता और पर्यावरण लिखा है तो हमें देखना पड़ेगा भाई जैव विविधता क्या है, जैव विविधता के प्रकार क्या है, अनुवांशिक प्रजाति और पारिस्थितिकी तंत्र इत्यादि। जैव विविधता का इंपॉर्टेंस अलग से देखना पड़ेगा, जैसे पारिस्थितिकी तंत्र सेवाएं क्या होती हैं, आर्थिक महत्व क्या होता है, आर्थिक महत्व के जैव संसाधन क्या होते हैं, सामाजिक लाभ और जैव विविधता के नुकसान के क्या-क्या कारण हैं, और केवल नुकसान के कारण नहीं, हमें जैव विविधता के संरक्षण के लिए क्या-क्या कदम उठा रहे हैं और क्या-क्या और कदम उठाने चाहिए। तो इतना पढ़ोगे तब जाके आपका जैव विविधता और पर्यावरण वाला मुद्दा कंप्लीट होगा। बात समझ में आई? तो इतना सारा आपको आपको पता होना चाहिए पारिस्थितिकी तंत्र सेवाएं क्या होती हैं, आर्थिक महत्व के जैव संसाधन कौन कौन से होते हैं, सामाजिक लाभ क्या है, है ना। तो ये पूरा पढ़ना पड़ेगा। इसके अलावा संरक्षण में इन सीटू क्या है, एक्स सीटू क्या है, पर्यावरण के प्रति संवेदनशील कौन क्षेत्र कौन कौन से हैं, पारिस्थितिकी हॉटस्पॉट की क्या अवधारणा है, क्या परिभाषा है, क्या अवधारणा है, क्या नेशनल और इंटरनेशनल प्रयास हैं इसके संरक्षण के लिए, राष्ट्रीय दिशा निर्देश क्या है, कौन कौन से कानून है। भाई अलग अलग विषयों से संबंधित हमारा, जैसे 1972 का एक्ट है, 1981 का एक्ट है, या वर्तमान में नए नए प्रयास हो रहे हैं, तो इन सारे कानूनों नियमों के बारे में आपको पता होना चाहिए जो भी पर्यावरण संरक्षण की दिशा में हो रहे हैं। और साथ ही अंतरराष्ट्रीय समझौते कौन कौन से हैं, समूह कौन कौन से हैं। इस अंतरराष्ट्रीय समझौते में सब कुछ, आर्द्र भूमियों से संबंधित समझौते, वन्य जीवों से संबंधित समझौते, हॉटस्पॉट के संरक्षण संबंधी समझौते, जितने भी समझौते हैं उन सबको आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ध्यान रखना। तो पहला जैव विविधता, दूसरा ये सारे कंसेप्ट जिसमें in situ, ex situ, hotspot और जितने भी राष्ट्रीय कानून हैं, अंतरराष्ट्रीय कानून हैं। तीसरा हम एनवायरनमेंट पे पढ़ते हैं पर्यावरण प्रदूषण और गिरावट। याद रखना इस प्रदूषण के ऊपर अलग से टॉपिक दिया हुआ है, तो हमें ये पता होना चाहिए भाई प्रदूषण क्या होते हैं और प्रदूषकों के प्रकार क्या होते हैं। प्रदूषण यानी जो पर्यावरण है उसमें गिरावट का क्या प्रभाव है, प्रदूषण का क्या नकारात्मक प्रभाव है, ओजोन परत क्षरण और ओजोन छिद्र की अवधारणा क्या है, ग्रीन हाउस गैस प्रभाव और ग्लोबल वार्मिंग का क्या मुद्दा है। तो ये सब पता होगा तभी ना काम चलेगा भाई, ठीक है। तो इतना आपको डिटेल में जाके पढ़ना पड़ेगा।
इसके साथ ही यूट्रोफिकेशन क्या होता है, मरुस्थलीकरण क्यों बढ़ रहा है, उसके क्या कारण है, अम्ल वर्षा क्या होती है, उसका कारण क्या है, उसके प्रभाव क्या है, और खतरनाक अपशिष्ट आदि। इतना आपको पढ़ना पड़ेगा प्रदूषण में, खाली प्रदूषण नहीं। अब आप सोचो भाई ओजोन परत क्षरण, ग्रीन हाउस, यूट्रोफिकेशन, मरुस्थलीकरण, अम्ल वर्षा, खतरनाक अपशिष्ट, प्रदूषकों के प्रकार, उनका प्रभाव, क्या क्या कदम उठाए जा रहे हैं, है ना, और क्या केवल सरकार के कदम उठाने से काम चलेंगे। तो इस पूरे कंसेप्ट को आपको समझना पड़ेगा। फिर प्रदूषण और गिरावट के क्या कारण है, क्या रोकथाम और नियंत्रण के उपाय कर रही है सरकार, फिर राष्ट्रीय पर्यावरण एजेंसियां विधान, भाई कौन कौन सी पर्यावरण एजेंसियां बनाई गई हैं भारत में, उनके विधान क्या है, उनकी नीतियां क्या है, अंतरराष्ट्रीय पर्यावरण एजेंसियां और समझौते कौन से हैं। तीन पार्ट समझे आप। पर्यावरण में हम, हमको क्या पढ़ना है, यानी पर्यावरण में हमको जैव विविधता वाला, संरक्षण वाला, पर्यावरण प्रदूषण और गिरावट, सारे मुद्दे पढ़ने पड़ेंगे। और इसी के साथ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सीधा क्वेश्चन आता है, इसे बोलते हैं एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट, है ना, ईआईए बोलते हैं, एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट, यानी पर्यावरण प्रभाव और आकलन। वहां से बड़ा सा ऑफर मिल गया तो लिख देंगे हाँ हाँ जी सब बढ़िया है, पता लगे दो महीने में, और वहां से बड़ा सा ऑफर मिल गया तो लिख देंगे हाँ हाँ जी सब बढ़िया है, पता लगे दो महीने में और हो गई ऐसी की तैसी, जो भी वो प्रोजेक्ट था उसका सीधा नकारात्मक प्रभाव दिखने लगा। तो हमें सारी कमियां, ये तो एक कमी है, इसके अलावा भी बहुत सारी कमियां, तो कमियां देखनी पड़ेंगी। और ईएआई को प्रभावी बनाने के लिए क्या क्या उपाय किए जा सकते हैं और क्या क्या किए जा रहे हैं, ये सब हमको देखना पड़ेगा। यानी एनवायरमेंट, जो आपको ये चार टॉपिक दिख रहे हैं ना बच्चे, ये चार टॉपिक नहीं है, पूरा का पूरा एनवायरमेंट है, लेकिन इसके लिए उतना घबराना नहीं है। ये सारे कंसेप्ट आपको पीटी में भी पढ़ने हैं। बात समझ में आई? पीटी में कंसेप्ट पढ़ोगे, मेंस में उन कंसेप्ट को जोड़ना सीखना है, बस इतना ही तो करना है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये यानी संरक्षण, जैव विविधता, संरक्षण, पर्यावरण प्रदूषण, पर्यावरण प्रभाव आकलन, इसके लिए क्या करना है, ये है रामबाण, ध्यान रखना, लिख लो रामबाण, ग्यारहवीं की एनसीईआरटी। और कभी आप सोचो कि एक बार पढ़ने में ही समझ में आ जाएगी तो नहीं आएगी, जो थोड़ा बहुत जानकार है उसके साथ एक बार पढ़ लेना, उसको कुछ और पढ़ा देना। मैंने भी यही किया था, मैंने पहले भी बताया है आपको, उसको कुछ और पढ़ा देना, आप उससे पढ़ लेना। बहुत इंटरेस्टिंग एनसीईआरटी है, कम से कम आठ से दस बार इस एनसीईआरटी को पढ़ोगे तब आपके कंसेप्ट अच्छे से कवर होना शुरू होंगे। मुश्किल से पांच छह टॉपिक हैं इसमें जो जो इंपॉर्टेंट है। तो ग्यारहवीं की एनसीईआरटी, SYLLABUS और पीवाईक्यू, इसके साथ ही StudyIQ की क्लासेस और एक साल का करंट बहुत इंपॉर्टेंट है। एनवायरमेंट में ट्रेडिशनल वही इकोनॉमिक्स की तरह है, थर्टी सेवेंटी रेशियो आप मान सकते हो।
70% रेशियो इसमें करंट अफेयर्स का है। करंट अफेयर्स में क्या क्या हो रहा है नेशनल लेवल पे, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, अवधारणाएं आपको समझनी पड़ेंगी बेसिक से, लेकिन करंट का बहुत बड़ा रोल है। करंट साथ ही 2020 की एक योजना है इसमें जनवरी माह की, वो आप देख सकते हो, या फिर बाद में भी यदि कोई योजना आती है जैव विविधता के ऊपर या फिर पर्यावरण प्रदूषण के ऊपर, तो एक योजना आप कवर कर लेते हो तो आपका एक टॉपिक कवर हो जाता है। और साथ ही कभी-कभी आप पर्यावरण, वन और जलवायु जो परिवर्तन मंत्रालय की वेबसाइट वगैरह का मटेरियल यदि इजी वे में मिल जाता है वो भी आप कर सकते हो। लेकिन StudyIQ IAS की जो क्लासेस होंगी उसमें ये सारा एड ऑन करके आपको पढ़ाया जाएगा पीटी प्लस मेंस के लिए, ठीक है, ध्यान रखना। ये हो गया हमारा जैव विविधता। अब अगला पार्ट हमारा बच गया आपदा प्रबंधन। फटाफट आते हैं। आपदा प्रबंधन में हमें देखना पड़ेगा आपदाओं के प्रकार क्या हैं। भाई आपदाओं के प्रकार जैसे मान लो आप देख रहे हो हीट वेव्स हैं या बाढ़ है, भूकंप है, भूस्खलन है, है ना। अभी जैसे तुर्की में देखो क्या हालत हुई है ना, तो आपदा ही तो है वो। अब इस आपदा में भी प्राकृतिक आपदा और मानव निर्मित आपदा, तो इस तरीके से आप डिफ्रेंशिएट करके पढ़ोगे। आपदाओं का प्रबंधन कैसे किया जाता है, इसका पूरी प्रोसेस क्या होती है, राष्ट्रीय नीति क्या है आपदा प्रबंधन को लेके, है ना। राष्ट्रीय नीति के साथ ही आपको ये देखना पड़ेगा कि भाई कौन कौन से संस्थान हैं जो आपदा प्रबंधन के संदर्भ में काम करते हो। जैसे एनडीआरएफ का नाम आपने सुना होगा, है ना, तो एनडीआरएफ को अलग से आपको पढ़ना पड़ेगा। सामुदायिक स्तर पे आपदा प्रबंधन के क्या क्या प्रयास हो सकते हैं और आपदा प्रबंधन पर सरकारों की पहल, सरकार की पहल कौन कौन सी है, कौन कौन सी योजनाएं हैं। तो आपदा प्रबंधन आपका एक काफी अच्छा टॉपिक है, ध्यान रखना। एक दो क्वेश्चन यहाँ से सीधे सीधे मिल जाते हैं, लेकिन हाँ पढ़ना तो आपको सारी मानव निर्मित और प्राकृतिक आपदाएं, सारी आपदाएं हैं, उनके कारण, उनके प्रभाव, उनकी कमियां, क्या क्या प्रयास हो रहे हैं, संस्थागत स्तर पे सरकार क्या कर रही है, है ना। तो ये सब आपको करंट से एड ऑन करके पढ़ना है, ध्यान रखिएगा। लेकिन हाँ, आपदा प्रबंधन में जो मुद्दा ज्यादा करंट में होता है ना, उससे संबंधित क्वेश्चन आ जाता है। जैसे एक बार जब 2016 वाला मेंस में मेरे को याद है कि जंगल की आग बहुत चर्चा में था, जंगल की आग आपदा है एक तरीके से, तो सीधा क्वेश्चन आ गया था जंगल की आग से। यानी आ, उस समय ऑस्ट्रेलिया वगैरह में काफी आग वाग पकड़ी थी, तो भारत के भी कुछ क्षेत्र उसमें प्रभाव, मतलब उसी संदर्भ में प्रभावित थे, तो सीधा क्वेश्चन आ गया था। यानी जो मुद्दा चर्चा में होता है वहां से क्वेश्चन आने की संभावना फिर ज्यादा हो जाती है। पढ़ना सारा है, मैं ये नहीं कह रही कि आप केवल वही करंट पढ़ के चले जाओ, पढ़ना सारा है, लेकिन ज्यादा जोर वहां पे दे देना है, ज्यादा अच्छे से रिवीजन उसका करके चले जाना है जो करंट में है। पढ़ना क्या है इसके लिए, StudyIQ की ये माई क्लास नहीं होगा, मैं आपदा प्रबंधन नहीं पढ़ा रही हूँ आपको, आपदा प्रबंधन आपको I think Manish sir पढ़ाएंगे, ध्यान रखना। StudyIQ की क्लासेस हैं, पिछले सालों के क्वेश्चन है, SYLLABUS मैंने बता दिया। आपदा प्रबंधन से रिलेटेड आप एनसीईआरटी पढ़ सकते हो, अच्छे से एक बार इजी वे में समझ में आ जाएगा। और इसके लिए जो योजनाएं आती हैं अलग अलग आपदा प्रबंधनों के लिए, जैसे बाढ़ के लिए योजना आ गई, जैसे जंगल की आग के लिए योजना आ गई, शहरी बाढ़ की समस्या एक बार काफी चर्चा में था, मुझे याद आ रहा है, शहरी बाढ़ की समस्या से सीधा क्वेश्चन बन गया। तो पढ़ना सारा है लेकिन क्वेश्चन बन जाता है जो मुद्दा करंट में होता है। तो आपदा प्रबंधन में किसी को कोई डाउट? अरे कुछ जान नहीं जाएगी मनोज, बहुत इजी है। बस लास्ट हमारा बच गया विज्ञान और प्रौद्योगिकी। विज्ञान प्रौद्योगिकी में आपको ट्रेडिशनल <coughs> मतलब परंपरागत जो है उसे समझने के लिए, साथ ही इसमें ना आप करंट पे पूरी तरीके से, मतलब 90% करंट पे फोकस हो सकते हो आप साइंस एंड टेक में, ध्यान रखना। बस समझने के लिए थोड़ी ट्रेडिशनल अवधारणाएं समझनी जरूरी है ताकि हमको समझ में तो आ जाए क्या है ये, कैसे विकास हुआ। तो ध्यान रखना इसमें हमें पहला टॉपिक है विकास और उसके अनुप्रयोग और रोजमर्रा की जिंदगी में उसका प्रभाव, जैसे भोजन में रसायन है, कृत्रिम मिठास वाले मुद्दे हैं, खाद्य संरक्षक है, ड्रग्स हैं, एंटीबायोटिक्स पे सीधा क्वेश्चन बनता है क्योंकि ये चर्चा में रहता है लगातार कि भाई एंटीबायोटिक्स काम करना बंद कर गई हैं, क्या है और क्या क्या बेसिकली एंटी फर्टिलिटी ड्रग्स क्या है, ये सारी चीजें, सफाई एजेंट, कांच, तो ये सब आपको ट्रेडिशनल में पढ़ना पड़ेगा, इस पे ज्यादा टाइम नहीं देना है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी में भारतीयों की क्या क्या उपलब्धियां हैं, तो ये बस समझने के लिए कि भाई इन्होंने क्या किया, फिर कैसे कैसे विकास हुआ, तो ये मुश्किल से दो चार दिन का काम है। मेन फोकस कहाँ करना है आपको, यहाँ पे प्रौद्योगिकी के स्वदेशीकरण और नई प्रौद्योगिकियों का विकास कैसे हुआ, भाई IT और कंप्यूटर का विकास, अंतरिक्ष, नैनो टेक्नोलॉजी, जैव प्रौद्योगिकी, रोबोटिक्स, रक्षा और नाभिकीय। तो यहाँ पे आपको टाइम लगेगा भाई नाभिकीय क्षेत्र का विकास कैसे हुआ, रक्षा क्षेत्र में, रोबोटिक्स में, जैव में, नैनो प्रौद्योगिकी में, अंतरिक्ष में, कंप्यूटर में, तो ये पूरा डिटेल से देखना पड़ेगा। और जो वर्तमान में आज के मुद्दे हैं, जैसे बौद्धिक संपदा से अधिकार के मुद्दे भी इसमें पढ़ना पड़ेगा आपको। बौद्धिक संपदा अधिकार क्या है, इनकी जरूरत क्या है, इनके प्रकार क्या है, है ना, और अंतरराष्ट्रीय समझौते कौन कौन से हैं, भौगोलिक संकेतक यानी जीआई की अवधारणा क्या है, ये इकोनॉमिक्स में भी पढ़ना है और आई इसमें भी, साइंस एंड टेक में भी, तो दोनों जुड़े हुए हैं। एवरग्रीनिंग सीधा क्वेश्चन बनता है, क्या है एवरग्रीनिंग का मुद्दा, अनिवार्य लाइसेंसिंग क्या होती है, और प्रमुख जो इसके केस हैं।
वो ये बेसिकली इकोनॉमी में भी आता है, ये पूरा का पूरा बौद्धिक संपदा अधिकार है तो पेपर थर्ड का पार्ट ही, आप इकोनॉमिक्स में मान लो, साइंस टेक में मान लो। इसके साथ ही साइंस टेक से संबंधित जो नए नए मुद्दे आते हैं, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स है, या सी अभी चैट पीजीटी कुछ चल रहा है। थोड़ा मेरा साइंस एंड टेक वीक है, मैं बिल्कुल इस <laughs> बताने में गुरेज नहीं करती हूँ, मतलब मेरे को बड़ा कठिन लगता है साइंस टेक बचपन से ही, तो इसलिए ध्यान रखना। लेकिन साइंस एंड टेक में ट्रेडिशनल का बहुत कम रोल है, लेकिन हाँ समझने के लिए तो वो भी जरूरी है, करंट का बहुत ज्यादा रोल है। इसके लिए हम पढ़ेंगे कैसे, इसके लिए हमने SYLLABUS और पिछले सालों के क्वेश्चन, StudyIQ की क्लासेस, एक टीएमएच की बुक आती है, यदि आपको थोड़ा ट्रेडिशनल को अच्छे से पढ़ना है तो आप इसको देख सकते हो। मैंने कोई पैसे नहीं लिए हैं इस बुक के प्रसार के लिए, मैंने पढ़ी थी तो मैंने बता दी। एक साल का न्यूज ध्यान रखना, ये बहुत जरूरी है। एक साल का करंट अफेयर्स आपको करना ही पड़ेगा, ध्यान रखिएगा एनवायरनमेंट के लिए। और जो StudyIQ की ऐप पे क्लासेस चलेंगी उस क्लासेस में करंट को एड ऑन करके पढ़ाया जाएगा आप लोगों को, कोई डाउट ही नहीं है इसमें। तो इस तरीके से धन्यवाद। हमने क्या क्या देख लिया भाई, लंबी क्लास थी और होनी जरूरी थी क्योंकि तीसरा पेपर SYLLABUS डिकोड किया है बहुत ही अच्छे से, जिसमें मैंने आप लोगों को सबसे पहले अर्थव्यवस्था को बहुत अच्छे से डिकोड किया, फिर उसकी स्ट्रेटेजी बताई, इंटरनल सिक्योरिटी मैं पढ़ाने वाली हूँ उसको डिकोड किया, उसकी स्ट्रेटेजी बताई, इसके साथ पर्यावरण और पारिस्थितिकी में हम कैसे पढ़ेंगे, क्या हमारे स्रोत होंगे, आपदा प्रबंधन कैसे और क्या स्रोत होंगे, और साइंस एंड टेक ध्यान रखना। मेरे हिसाब से आज की क्लास आपको क्या अच्छी लगी। इस क्लास का पीडीएफ आपको इस टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का नाम है LALITA DAHIYA अकेडमी। पूरा पहले फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर का SYLLABUS भी इस पे अपलोड है, आप पीडीएफ सेक्शन में जाके देख सकते हैं। और थर्ड पेपर का SYLLABUS, यानी हर मेरी हर क्लास का पीडीएफ इसी टेलीग्राम चैनल पे मिलता है, LALITA DAHIYA अकेडमी टेलीग्राम चैनल पे। इसके अलावा आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हो। ध्यान रखिएगा दोस्तों, 11 मार्च से सेकंड बैच शुरू होने वाला है। फर्स्ट बैच बहुत सक्सेसफुल रहा है हमारा, फर्स्ट बैच बहुत शानदार तरीके से चल रहा है। सेकंड बैच शुरू हो रहा है 11 मार्च से। अभी होली सेल लगी हुई है, यदि आप 8 मार्च तक एडमिशन लेते हैं StudyIQ की ऐप या StudyIQ की वेबसाइट पे जाके, अभी आप लोगों के क्वेश्चन लूंगी मैं एक दो, StudyIQ की ऐप या StudyIQ की वेबसाइट पे जाके यदि आप एडमिशन लेते हैं, या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी जो लिंक दिया है उस पर जाके आप एडमिशन लेते हैं 8 मार्च तक, तो आपको ये कोर्स मात्र 17,499 यानी 17,500 में मिल जाएगा, ध्यान रखिएगा। और इस कोर्स में आपका पीटी प्लस मेंस, ये फाउंडेशन बैच है, पूरी फाउंडेशन आपको बेसिकली मिलेगी। इसमें आंसर राइटिंग की सुविधा मिलेगी आपको, जो पीडीएफ मुहैया होंगी, एक तो जो हम पढ़ा रहे हैं वो क्लास, और साथ ही आपको हैंड रिटन नोट्स भी अवेलेबल होंगे। एक बंदा बैठा होगा पूरा नोट्स बनाएगा क्लास में, वो नोट्स भी आपको मिल जाएंगे जब आपको पीडीएफ मिलेगा उसी के साथ, ठीक है। तो बहुत ही शानदार बैच है और बहुत ही बेस्ट टीम है। यदि आप सक्षम हैं और आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप निसंदेह एडमिशन ले सकते हैं। अब आपका कोई क्वेश्चन है तो मुझसे पूछ लो। हाँ भाई बिल्कुल करवाऊंगी, मैथिली क्या नाम है, मैथानी, बिल्कुल कराऊंगी, बिल्कुल कराऊंगी, ठीक है। आईआर बिल्कुल कंप्लीट होगा। अमित थैंक यू यार, थैंक यू सो मच। किसी का कोई क्वेश्चन है तो भाई पूछ लो, एक दो मिनट है मेरे पास अभी। क्या बोल रहे हो ma'am, please answer Hindi medium से करंट अफेयर की प्रिपरेशन और नोट्स। करंट अफेयर्स पे कभी और बात करेंगे, मतलब करंट अफेयर्स आप देख रहे हो कि StudyIQ IAS Hindi पे हिंदू एनालिसिस होता है डेली, उसको देख सकते हो। यदि आप बैच में एडमिशन ले रहे हो तो हमारे बैच की एक खास बात यह है कि जो इंग्लिश मीडियम का मटेरियल है उसी को हिंदी में कन्वर्ट करके पूरी करंट अफेयर्स आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, क्लासेस होंगी उसकी, ठीक है, करंट अफेयर्स की डेली क्लासेस होंगी, तो पूरी सुविधा है, ध्यान रखिएगा। UPSC में हंड्रेड में से लाने के लिए कितनी स्ट्रेटेजी अपनाई जाने जिसे अस्सी, अरे अस्सी परसेंट मार्क्स कभी नहीं मिलते। क्या करना है अस्सी परसेंट मार्क्स लेके, क्या चांद पे जाना है क्या? आईएएस बनना है भाई, आईएएस बन जाओ, बात खत्म। जितने भी आप टॉपर्स भी देखोगे ना तो टॉपर्स के मार्क्स भी आपको 45 टू 50 परसेंट के आसपास होते हैं, ध्यान रखना। जो टॉपर होते हैं, मैं रैंकर्स की बात कर रही हूँ, एक दो तीन चार पांच, ठीक है, उनके मार्क्स भी आपको 50 परसेंट के आसपास ही दिखेंगे। तो 80 परसेंट लेके चांद पे तो जाना नहीं है कि हम तो शहनशाह हैं, है ना, नाम है हमारा ये। तो <laughs> इस मनोवृत्ति से बाहर निकलो, अच्छा करना है, पूरे SYLLABUS की समझ बनानी है, आंसर राइटिंग करनी है, डाउट नहीं रखना है, एक सही दिशा में सही रणनीति के साथ मेहनत करनी है और सिलेक्शन ले लेना है बस, ठीक है। अस्सी परसेंट पे मत जाओ। कौन था ये महाशय, नाम नहीं है, है कोई बात नहीं, बच्चे हो, अब समझ गए ना, फिफ्टी परसेंट बहुत है UPSC में। हाँ मैं वही पूछने वाली थी, बिल्कुल सही बात है। अब यदि आपको चौथे पेपर का यानी एथिक्स का SYLLABUS भी इसी तरीके से डिकोड चाहिए, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। तो मैं एक लास्ट पेपर बचा है, चार पेपर है जीएस के, वन टू थ्री को बहुत अच्छे से समझाने का प्रयास किया है, आशा करती हूँ बहुत लाभ होगा। और यदि आपको चौथा पेपर भी इसी तरीके से समझना है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना, तो मैं चौथा पेपर भी आप लोगों को डिकोड करके समझा दूंगी अच्छे से, बिल्कुल ठीक है, ताकि आसान हो जाए आप लोगों के लिए। उसके लिए आपको कमेंट करना पड़ेगा। थैंक यू फगेंद्र, बहुत पुराना स्टूडेंट है भाई। क्या बोल रहे हो, पॉलिटिकल साइंस या से नेट जेआरएफ का भी बैच? नहीं, नेट जेआरएफ के लिए अभी StudyIQ नहीं है, ये आईएएस की प्रिपरेशन या फिर आप यदि पीसीएस की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो सीधा जुड़ सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा बच्चे।
किसी का कोई और क्वेश्चन है या मैं जाऊं? भूख लगी है भाई, नाश्ता नहीं किया है सुबह से, समझ रहे हो, डेडिकेशन। <laughs> तो आप लोगों के अंदर कितना होना चाहिए, लेकिन ना, मजाल है जो आठ बजे उठे, हम नौ बजे उठे। हम नौ बजे उठेंगे तो फिर हम राजा कैसे होंगे, है ना। हम तो आराम से उठेंगे, जब नींद खुलेगी तब उठेंगे। तो भाई थोड़े सेक्रीफाइसेस करने पड़ते हैं लाइफ में। सात आठ घंटे की नींद बहुत होती है, दस बारह घंटे सोने का कोई मतलब नहीं है, है ना। तो इसलिए पढ़ाई करो। कोई क्वेश्चन? चंद्र क्या बोल रहे हो अभी आपके फ्रेंड? देखो चंद्र क्या बोल रहा है कि मैम मेरे एक दोस्त हैं, वो हर बार पिचानवे अट्ठानवे मार्क्स लेते हैं, बट वो रियल में एग्जाम नहीं देना चाहते क्योंकि उनको टॉप करना है। उसको कैसे समझाऊं मैं कि टॉप करने ही सब कुछ नहीं है। भाई टॉप करना ही सब कुछ नहीं है, बिल्कुल सही बात है। एक बात बताओ आप, मतलब आप मतलब मैं यहाँ पे बस एक एक बात बोलूंगी, रैंक वन आ गई, रैंक पचास आ गई, या रैंक नब्बे आ गई, नब्बे आ गई, बनोगे तो आईएएस ही है ना। तो उद्देश्य मैटर करता है हमेशा। अब टॉप करूंगा उसके चक्कर में एग्जाम ही नहीं दे रहा, ये तो वही वाली बात हो गई। मतलब इसको क्या बोले हम, अंगूर खट्टे हैं वाली बात हो गई कि ना ना यार मैं एग्जाम नहीं दूंगा, दूंगा तो टॉप करूंगा, अब नहीं कर पाए तो क्या। जीवन और एक बात ध्यान रखना, किसी भी विषय को जीवन और मरण का प्रश्न नहीं बनाना है। गलतियों से सीख लो हमारी, हम जो यहाँ पे खड़े हैं ना, हमने गलतियां की हैं अपनी लाइफ में बहुत सारी। हमारी गलतियों से सीखोगे तो आपको जीवन में गलतियां करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हमेशा पॉजिटिव रहो, बहुत ज्यादा स्ट्रेस नहीं लेना है। परीक्षा है, परीक्षा को परीक्षा की तरह देना है, जीवन और मरण का प्रश्न बनाना ही नहीं है कि अगर आईएएस नहीं बने तो तबाही आ जाएगी, मर जाएंगे, मिट जाएंगे। काहे मर जाओगे भाई, बहुत कुछ है जीवन में करने के लिए। हमने अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट किया, यदि हमारा हुआ तो बहुत बढ़िया बात है, यदि हमारा नहीं हुआ तो हमने इतनी मेहनत की है कि हमारी मेहनत व्यर्थ नहीं जाएगी। बात समझ में आई? तो इसलिए हमेशा सकारात्मक रहना है, हमेशा पॉजिटिव लोगों की संगति में रहना है। जो भी आपको टोंट करते हैं, कसते हैं, नेगेटिव बोलते हैं, उनसे साष्टांग प्रणाम करके दूरी बना लो, उसी में फायदा है। ठीक है, होप आप लोग मेरी इस बात को समझे होंगे। तो इसी के साथ क्लास खत्म करती हूं। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत। ग्यारह मार्च से बैच शुरू हो रहा है, आठ मार्च तक ऑफर है बहुत ही तगड़ा, ध्यान रखना। सत्रह हजार पांच सौ रुपए में आपको ये बैच मिल जाएगा। कोड यूज करना है आपको L D L I V E, इस कोड के साथ ध्यान रखिएगा। तो StudyIQ की ऐप या वेबसाइट या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहां से जाके आप एडमिशन ले सकते हैं। और यदि चौथे पेपर का SYLLABUS चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत, ऑल द बेस्ट।